Good afternoon friends, good afternoon everyone, good afternoon everyone. चलो स्टार्ट करें। ओके, तो प्रीवियस लेक्चर में we have completed up to point number hundred, one zero zero तो कंप्लीट किया था इन लॉजिकल रीजनिंग। 101 ऑनवर्ड्स हमें कंटिन्यू करना है। 30 पॉइंट से बाकी है इसमें एल आर लॉजिकल रीजनिंग में। करें बच्चों स्टार्ट? यस, दरवाजा बंद करें। पॉइंट नंबर 101 ऑनवर्ड्स हम कंटिन्यू करेंगे। चलो फिर पढ़ो। Daily in the morning, daily in the morning shadow of Ram temple falls on Hanuman temple. Daily in the morning बोल रहा है, मतलब सन ईस्ट में रहेगा, है ना। शैडो ऑफ राम टेम्पल, तो ये अगर राम टेम्पल है तो आप इमेजिन करो ये सन है ये डायरेक्शन में, राम टेम्पल का, राम टेम्पल का शैडो कौन से डायरेक्शन में गिरेगा? वेस्ट की तरफ गिरेगा ना, तो हनुमान टेम्पल पे जाता है। तो हनुमान टेम्पल बराबर है ना, राम टेम्पल के किसमें रहेगा बोलो? लेफ्ट में रहेगा या ईस्ट में रहेगा या वेस्ट में रहेगा? राम टेम्पल के कंपैरिजन में वेस्ट में रहेगा ना। दिस इज अभी फिलहाल ये सन का डायरेक्शन है, ईस्ट है ना बच्चों, ये दिस इज वेस्ट, सही है बच्चों। Okay, in the evening shadow of Hanuman temple falls on Ram temple. Obviously in the evening जब सन ये डायरेक्शन में आ जाएगा, यस और no. Then in which direction Hanuman temple is from Ram temple? तो बोलो, तो हनुमान टेम्पल इज, लिखो Hanuman temple is, Hanuman temple is to the, बोलो west of, to the west of Ram temple, to the west of Ram temple, west. Is it option B? Is it option B? पक्का? ओके, तो 101 हो गया सॉल्व सबका। नेक्स्ट 102 करना है कि बच्चों सॉल्व या मूड नहीं है आज? 102, a man on a moped, okay, starts from a point and rides 4 kilometer south. Moped मतलब जो भी उसका बाइक, एक्टिवा, व्हाटएवर, बराबर है ना, स्कूटी, व्हाटएवर, मोपेड से स्टार्ट हो रहा, कर रहा है एंड कहाँ जा रहा है? 4 किलोमीटर टुवर्ड्स साउथ, तो 4 किलोमीटर साउथ में गया। देन टर्न्स लेफ्ट, उसने लेफ्ट टर्न सही लिया कि चेक करो जरा, एंड राइड्स अनदर 2 किलोमीटर्स, बराबर है ना, and turns again to the right, तो राइट टर्न लिया, बराबर है ना, to go more, in which direction he is moving now? तो फाइनली बोलो man is moving in In which direction? South direction. Finally that man is moving in south direction. सही है बच्चों, finally that man is moving in south direction. ये 102 का आंसर है, है या नहीं? Okay, next, if Ashwath sees rising sun behind the temple, तो समझो यहाँ पे अश्वत्थ ऐसे समझो, ओके, तो राइजिंग सन मतलब ईस्ट में जो सन है वो, तो ये ऑब्वियसली राइजिंग सन ईस्ट में रहेगा ना बच्चों, करेक्ट है। एंड बिहाइंड क्या दिखता है वो? टेम्पल, मतलब टेम्पल इधर रहेगा, नहीं समझा आपको? तो टेम्पल के ऊपर दिखता है, देखता है अश्वत्थ तो राइजिंग सन दिख-, दिखता है उसको, करेक्ट और नॉट? फ्रॉम हिज हाउस, तो ये अश्वत्थ का हाउस है ना, मतलब यस और no. And setting sun behind railway station, तो ये सेटिंग सन ये साइड में रहेगा, रहेगा ना बच्चों, वेस्ट में। एंड वो कहाँ देखता है सेटिंग सन, बोलो? बिहाइंड रेलवे स्टेशन, तो इधर रेलवे स्टेशन रहेगा, तो जब वो रेलवे स्टेशन के ऊपर देखता है तो सेटिंग सन दिखता है उसको, शाम को दिखता है ना, मतलब ये, यस और no. What is the direction of temple from railway station? <clears throat> Railway station से टेम्पल का क्या डायरेक्शन है? ईस्ट, ऑप्शन ए। कोई डाउट है क्या इसमें? रेलवे स्टेशन से टेम्पल कौन से डायरेक्शन में है? कौन से डायरेक्शन में? East. Is it in the east? आप ये ड्रॉ कर रहे हो क्या, ये जो भी कुछ है? मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि ऐसे डिजाइन करो, ये जो भी है, बट आप कुछ तो लिख रहे हो या डायरेक्ट ऑप्शन को टिक कर रहे हो, कुछ तो लिख रहे हो या नहीं? नेक्स्ट, ए इज, <clears throat> अब ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए शायद। ए इज, बोलो, B's daughter, A is B's daughter, तो देखो ये बी की डॉटर ए, ऐसे नीचे लेने का, समझ रहे हैं ना? एक एक जनरेशन नीचे आ रहा है तो ऐसे नीचे लिखने का, but A is B's daughter, तो ए के सामने मैं डॉटर लिख रहा हूँ। इससे आप अब क्या होता है प्रॉब्लम, जब ए बी सी रहता है तो अपने को समझता नहीं कि वो मेल कैरेक्टर है या फीमेल है। नाम दिए होते सुरेश, महेश, रानी, राजा तो बेटर होता ना, नाम देख के हमें समझ में आ जाता है, करेक्ट है। पर यहाँ पे A and B, A is brother of B, A is brother of B, तो A is brother of B से ए मेल क्लियर हो रहा है, बट बी कौन है वो अभी तक क्लैरिटी नहीं है ना। B can be brother, B can be sister, correct और नॉट। तो जितना हमें मालूम रहता है उसके सामने हम लिखते हैं कि भाई मेल है या फीमेल है। तो ए कौन है? डॉटर बी की, ओके, बराबर है ना। बी इज, बोलो, सीज मदर, बी इज, बोलो सी, तो बी के एक जनरेशन नीचे सी लिख रहा हूं मैं, तो सी कौन है? या तो ए का भाई रहेगा या ए की बहन रहेगी, बट वो क्लैरिटी है क्या अभी तक अपने को? नहीं। देन बोलो डी इज, बोलो सीज ब्रदर, तो यहाँ पे इसी जनरेशन में और एक डी है, सीज ब्रदर, बट वो भाई है वो क्लियर है, बराबर है ना। D C's brother, do you agree? मतलब इन सबकी मम्मी भी है ना, मम्मी है या पापा है?
B is C's mother, तो मदर ये तो क्लियर है ना, यस और no? B C's brother, how is D related to A? A के लिए डी कौन है? डी रिलेटेड टू ए। देखो अच्छे से क्वेश्चन पढ़ा करो, ये कभी-कभी स्टूडेंट इसमें गड़बड़ करते, सब सही लिखते हैं, सब सही करते, बाद में क्वेश्चन कुछ तो उल्टा तो पढ़ते। How is D related to A, तो टू ए बोला ना तो ए के एंगल से सोचने का, ए के एंगल से सोचो। और डी कौन है बताओ, कौन है बोलो? ब्रदर, यस और नो? तो कहना है से डी इज, डी इज बोलो मेरे भाई brother for A, D is brother for बोलो ए या ब्रदर ऑफ ए, ए के लिए डी ब्रदर है, आप लिखो बाजू में प्लीज, ये समझा के बताओ प्लीज। देखो आदत यही डालो कि आप जो भी है मेल फीमेल कैरेक्टर क्लियर कर रहे हो वहां पे, जितना अपने को बताया गया है ना एटलीस्ट उतना क्लैरिटी से लिखा करो, समझा क्या? चलो नेक्स्ट 105 करना है सॉल्व बच्चों। P is Q's brother, P is बोलो क्यूज ब्रदर, तो मैं P कॉमा Q लिख रहा हूं साथ में, लिख रहे हो क्या? जहां पे मैं ऐसे लिख दिया ब्रदर P, क्या लिख दिया? ब्रदर P। अच्छा Q कौन है, मेल है या फीमेल है? अभी तक पता नहीं है, जो पता नहीं है तो बस Q लिख दिया मैंने, कुछ लिखा क्या Q के बाजू में सिस्टर मेल फीमेल ऐसा कुछ लिखा क्या? बट P कौन है वो तो क्लियर है ना, P कौन सा कैरेक्टर है, मेल या फीमेल? मेल। कैसे? P is brother of Q, समझा क्या? देन R is बोलो Q's मदर, Q की मदर मतलब ये दोनों की मम्मी हो गई ना वो तो, यस और नो, क्योंकि ये दोनों भाई बहन है या जो भी कुछ है, भाई बहन या भाई भाई, यस और नो। आर कौन है बोलो? मदर। आर कौन है? मदर। एस इज बोलो आर फादर, तो एक काम कर रहा हूं मैं थोड़ा सा इधर नीचे लिखता हूं ऐसे, कौन है? ब्रदर पी, बस वही लिख रहा हूँ, don't worry. Brother P and Q है, इनकी मम्मी कौन है? आर, आर मदर है। हाँ उसके बाद बताओ, एस इज आर्स फादर, तो ऊपर एस लिख रहा हूं, एस किसके फादर है? आर के। हाँ देन टी इज बोलो एस का फादर, तो ये टी जो है ये, अच्छा कौन है? टी इज एस मदर है, अच्छा टी एस की मदर है, मतलब एक जनरेशन और ऊपर है ना, यस और नो? एस की मदर है मेरे भाई, दिख रहा है क्या आपको ये? हाँ चलो, how is P related to T, P related to T. अच्छा किसके पी के एंगल से टी कौन है ये पूछा है, टी के एंगल से पी कौन है ये पूछा है? How is P related to T, तो टू टी, टी के एंगल से सोचो बोल रहा है, तो टी के एंगल से सोचो पी कौन है? ग्रेट ग्रैंडसन या ग्रैंड डॉटर? पी ब्रदर है ना वो, मतलब वो मेल कैरेक्टर है, तो बोलो पी इज बोलो मेरे भाई great grandson, P is great grandson of, of बोलो T, P is great grandson of T, do you agree? कौन सा option? Is it option B?
Is it option B? P is great grandson of T. P is great grandson of T. I hope you are getting this. Next, थोड़ा आवाज कम करो, ध्यान दो इधर, कोई डाउट रहा तो मुझे पूछो डायरेक्टली। यहाँ तक समझा है सबको? हाँ चलो, point number 106, A is, A is B's brother, A is B's brother, तो ए ब्रदर है कॉमा बी, ए बी, उसमें बी कौन है अभी तक पता नहीं है, but A is B's brother, A is बोलो बीज ब्रदर, हाँ then C is D's father, but अभी तक हमें पता ही नहीं है सी कहाँ है डी कहाँ है, बराबर है। तो ये सेंटेंस इग्नोर करो, बाद में आते हैं यहाँ पे, चलेगा क्या? ई इज, हाँ बोलो, बीज मदर, तो इन दोनों की मम्मी कौन है? ई, इन दोनों की मम्मी ई है, बराबर है ना? इन दोनों की या बी की है सिर्फ? दोनों की, क्योंकि ये दो तो भाई भाई है ना, भाई है या जो भी कुछ है, भाई बहन है, समझ रहा है क्या? Okay, E is B's mother, A and D are बोलो ब्रदर्स, तो ए एंड डी, ए के साथ में लिख देता हूँ फिर, डी भी ब्रदर है ना उनका, यस और नो? अच्छा और क्या बोला अभी, C is D's father, C is बोलो डीज फादर, मतलब ये ए बी डी का फादर है ना, वो कौन है बोलो, कौन है? सी, तो सी फादर है, मतलब क्या ना इसे ई एंड सी ए कपल है, ई एंड सी ए कपल है, बराबर है या नहीं? यस और no? How is E related to C? तो सी के लिए पूछा या ई के लिए पूछा है? सी के लिए ई कौन है? वाइफ। कौन है? वाइफ, ऑप्शन डी, करेक्ट और नॉट? तो क्या ना इसे ई इज, ई इज बोलो wife of C, E is बोलो wife of C. I hope you are getting this. E is wife of C is the answer. Where the correct answer is option D, my friends. तो 106 का आंसर डी है क्या, है या नहीं? नेक्स्ट, गिवन दैट, पढ़ रहे हो क्या बच्चों? ए इज बोलो mother of B, A is mother of B, पढ़ रहे हो? तो समझो ए मदर है किसकी? बी की, तो बी कौन है, बेटा या बेटी है? अभी तक तो क्लियर नहीं है। सी इज बोलो सन ऑफ ए, तो सी ए का ही बेटा है, सी सन ऑफ ए, तो सी के सामने सन लिखा मैंने। डी इज बोलो ब्रदर ऑफ ई, अभी तक डी का पता नहीं है तो छोड़ दो ये। देन ये सेंटेंस पे वापस आएँगे, मतलब ई इज बोलो डॉटर ऑफ बी, तो बी की डॉटर है कौन? ई, ई की डॉटर कौन है? E is daughter of B, तो ई डॉटर है, ई कौन है? डॉटर बी की, बराबर है। ओके, और क्या बोला था उन्होंने? D is brother of E, तो डी ब्रदर है, बराबर है ना?
ब्रदर, मतलब ऑब्वियसली डी के लिए ई तो सिस्टर है, समझ रहे हैं ना? एक एक लेवल पे लिखा ना वो, समझ रहे हैं ना? मैं डॉटर मतलब कौन से एंगल से लिखा था? बी के एंगल से। आर यू गेटिंग दिस? इससे इतना तो क्लियर हो जाता है कि ई फीमेल कैरेक्टर है, यस और नो? क्वेश्चन क्या पूछा है बोलो? Who is grandmother of D? D की ग्रैंड मदर कौन है? ए, तो बहुत क्लियर है, D's grandmother, D's grandmother is A. तो the correct answer is option A, D's grandmother is A. ये रिलेशन समझ रहा है कि एग्जैक्टली कैसे लिख रहा है, समझ रहा है सबको? Okay next, M is son of P, M is बोलो सन ऑफ पी, तो यहाँ पे मैं पी लिख रहा हूँ एंड पी के नीचे M, M is son of P, Q is बोलो ग्रैंड डॉटर ऑफ ओ, तो बाद में देखेंगे क्योंकि अभी तक क्यू ओ का पता नहीं। O who is husband of P, तो पी का हस्बैंड कौन है? ओ, तो ओ हस्बैंड है एंड पी कौन है फिर? ओ की वाइफ है, इनका बेटा एम है, पी एंड ओ का बेटा कौन है? एम। और क्या बोला उन्होंने? हाँ बोलो, Q is granddaughter of O, granddaughter मतलब एम का बे, बेटा रहेगा या बेटी है? बेटी, बेटी, क्यू इज ग्रैंड डॉटर बोला है ना, तो क्यू करेक्ट और नॉट? ये कौन है, मेल है या फीमेल कैरेक्टर है? फीमेल, इधर सामने फीमेल लिख दिया मैंने सिर्फ, समझ रहा है क्या? हाँ, then Q is granddaughter of O होगा, ओ इज, हाँ बोलो, O who is husband of P, वो भी क्लियर है। How is M related to O? M related to O, M related to O, बोलो ओ के लिए एम कौन है? सन है, तो एम इज, हम्म बोलो son of O, M is बोलो सन ऑफ ओ। कौन सा ऑप्शन को टिक करूं, ए को या फादर को टिक कर दूं? How is M related to O, O के एंगल से एम कौन है? देखो बच्चों मैं वापस बता दूं, कई बार स्टूडेंट ये करता तो अच्छे से, लास्ट में क्वेश्चन कुछ तो गड़बड़ कर लेता है। एम रिलेटेड टू ओ, अगर ये ऐसा क्वेश्चन होता how is O related to M, तो आंसर फादर होता। How is O related to M, तो आंसर क्या होता? Father. How is P related to M, इस क्वेश्चन में बताओ, how is P related to M, इस क्वेश्चन में आंसर दो, how is P related to M, mother, yes और no? How is P related to Q, grandmother. How is O related to Q, Grandfather, grandfather. Do you agree? Okay, next. तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर था फाइनली 108 का? ए, ए था या नहीं? Next, A is B's sister, तो ए सिस्टर ऐसे लिख रहा हूं मैं, एंड कॉमा बी, मैंने एक लाइन पे लिखा हो। अच्छा बी कौन है, सिस्टर है या ब्रदर है वो पता नहीं, बट ए सिस्टर है। अब मैंने सिस्टर लिखा तो वो ऊपर के एक जनरेशन उसके एंगल से डॉटर हो गए हैं बच्चों। अब ये मत समझो कि ये सबकी सिस्टर है क्या फिर। अब उसके ऊपर के जनरेशन में कोई लिखा उसके लिए कौन है, डॉटर है, बट उसके लिए सन नहीं है, इतना तो क्लियर है ना ये। इसे एक जेंडर क्लैरिटी के लिए मैं सिर्फ सिस्टर ब्रदर ऐसे टर्म ही लिख रहा हूं वहां पे। यस और नो? चलो, A is sister, A is B sister, then C is बोलो बीज मदर, तो सी इन दोनों की मम्मी रहेगी ना फिर। यस और no? C is B's mother. हाँ, देन डी इज बोलो सीज फादर, डी इज बोलो सीज फादर, तो डी फादर है, डी सीज फादर। हाँ बोलो, how is A related to D, A related to D, क्या आंसर है? अच्छा ई एक सेंटेंस बाकी है, इज डीज मदर, कोई फर्क नहीं पड़ता वो नहीं लिखा तो भी। वैसे भी क्वेश्चन क्या पूछा है, how is A related to D, how is A related to D, बोलो granddaughter, how is A related to D. अच्छा आपने ई कहाँ है नहीं लिखा तो भी क्वेश्चन का उसका कोई संबंध नहीं है ना, लिखना है लिखो आप, मैं नहीं बोल रहा हूँ कुछ, समझ रहा है क्या? कभी कभी क्या कहते थे क्वेश्चन में दुनिया भर का इन्फॉर्मेशन रहता है, बट समझ रहा है ना इन्फॉर्मेशन, बट हमें रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन उसमें से थोड़ा ही है, पॉसिबल है ना? चलो बोलो क्वेश्चन क्या पूछा था, बोलो जल्दी। How is A related to D, तो बोलो A is, A is granddaughter of, of D, तो कौन सा ऑप्शन को टिक करूं? Is it option D? Is it option D? Yes. कुछ गया क्या दिमाग में? पक्का? चलो 110। ए इज फादर ऑफ बोलो बी एंड सी, तो बी एंड सी एक जगह पे लिख रहा हूं मैं, उनका पापा कौन है? ए। ए फादर ऐसे लिख रहा हूं मैं, A is father of B and C, B is बोलो सन ऑफ ए, तो सन बी लिख रहा हूं मैं, समझ रहा है क्या? बट सी कौन है, उसकी बहन है या भाई है, वो तो अभी तक क्लैरिटी नहीं है, बराबर है ना? बट बी सन है, यस, और मतलब बी मेल कैरेक्टर है, ए मेल कैरेक्टर है, वो तो क्लियर है अभी तक। C is not son of A, तो नॉट सन ऑफ ए तो कौन रहेगा फिर? मतलब वो उसका बेटा या बेटी है, बट बेटा नहीं है ऐसे बोल रहा है, मतलब कौन है? बेटी। यस और no? How C related to A? Daughter.
बहुत क्लियर है ये तो। यस और नो? सी कौन है फिर बोलो? डॉटर। देखो ए के बच्चे बी एंड सी है वो तो क्लियर है, समझाया नहीं? बी कौन था? Son, and C is not son बोल रहे तो कौन रहेगा? डॉटर। समझा क्या आपको ये? तो ए जो फादर है यहाँ पे उनका बेटा कौन है बोलो? सन कौन था? बी, एंड डॉटर कौन है? डॉटर कौन थी यहाँ पे? डॉटर सी। तो क्वेश्चन क्या, how C related to A? तो सी इज बोलो daughter of A, C is daughter of A. Was the answer? C is daughter of A is the answer. Tough निकल रहा है बच्चों ये सब। Next 111, A is father of B, A is बोलो father of B, A is father of B, C is बोलो डॉटर ऑफ बी। तो A is father of B बोला है, तो एक काम करता हूँ ए यहाँ पे लिख रहा हूँ फादर ऑफ कौन है? बी, तो उसके बी उसके नीचे लिख दूँ क्या? A is father of B, C is बोलो डॉटर ऑफ बी, तो सी उसके नीचे लिखता हूँ। यस और नो? सी डॉटर है, किसकी डॉटर है? बी की, करेक्ट है। D is brother of B, D brother है किसका? बी का। D is brother of B. E is son of A, तो ई सन ऑफ ए, तो यहाँ पे ई इसी लाइन में है ना वो तो सन, करेक्ट है। What is the relationship between C and E? C and E, C E दिख रहा है क्या आपको ये? तो ई की बोलो भाई की या बहन की बेटी है कौन? सी। भाई की बेटी रहने दो, बहन की बेटी रहने दो, उसका नाम तो नीसी है ना, तो क्या इनका रिलेशन है सी एंड ई? हाँ बोलो, ई इज, हाँ बोलो, uncle of C, do you agree? E is uncle of बोलो सी, और इसको हम क्या बोल सकते हो? C is niece of E. तो इनका क्या रिलेशन है बोलो सी एंड ई का? Niece and uncle. Is it option C? Is it option C? Niece uncle, ये उनका रिलेशन है। यस और नो? 112। If P is husband of Q, if P is बोलो हस्बैंड ऑफ Q, तो P Q लिख रहा हूं मैं, उसमें ऑब्वियसली हस्बैंड कौन है? P, एंड Q कौन है फिर उसकी wife? P is husband of Q, and R is mother of S and Q, तो R जो है वो S and Q की मदर है, S and Q, तो S कौन है?
या तो क्यू का भाई रहेगा या बहन रहेगी, नहीं समझा आपको। Are you getting my friends? Okay, क्या बोला था? P is husband of Q and R is mother of S and Q. What is the, what is R, what is R to P? Mother in law. R P के लिए कौन है? तो बीबी की कौन है? आर कौन है? मदर है ना, बीबी की मम्मी, बराबर है ना, बीबी की मम्मी कौन मतलब मदर इन लॉ। तो आर इज बोलो मदर इन लॉ ऑफ बोलो P. Are is mother in law for P. कौन सा ऑप्शन टिक कर दूं? ऑप्शन डी। 112 का आंसर डी है क्या बच्चों? 112 का आंसर डी है क्या? Next, X is husband of Y, तो एक्स हस्बैंड है, वाई वाइफ, एक कपल है, बराबर है ना, husband wife. W is daughter of X, X की डॉटर मतलब इन दोनों की डॉटर हो गई ना, ये एक ही है, लेकिन नहीं, ऐसे भी क्वेश्चन आते रहेंगे तुम्हारे दिमाग में। W is daughter of X, Z is बोलो हस्बैंड ऑफ डब्ल्यू, तो जेड हस्बैंड है डब्ल्यू का, यस और नो, मतलब ये भी एक कपल है ना, W and Z, yes और no. N is daughter of Z, तो इन दोनों की बेटी एन है, डॉटर ऑफ जेड, करेक्ट है। What is the relation of N to Y? N to Y बोलो ग्रैंड डॉटर, तो एन इज बोलो मेरे भाई, N is granddaughter of Y, N is granddaughter of Y, this is the relation, N is the granddaughter of Y. तो what is the relation of N to Y? तो टू वाई मतलब वाई के एंगल से सोचो, एन कौन है? तो ग्रैंड डॉटर है, कौन है? Granddaughter. What is N to Y? तो टू वाई मतलब वाई के एंगल से सोचने का, तो वाई के एंगल से एन कौन है? ग्रैंड डॉटर है या नहीं? तो 113 का आंसर ऑप्शन डी है क्या मेरे भाई पाटिल? 114, A's mother is sister of B. A, A की मम्मी, ए की मम्मी का कोई नाम नहीं दिया यहाँ पे अभी तक तो, बराबर है ना। Is sister of B, sister of B मतलब ए की मासी है वो, सॉरी मासी रहेगा या मामा रहेगा बी, मम्मी का या तो भाई रहेगा या भाई बहन ना, यस और no? Okay, B and she is and she has daughter C. किसकी डॉटर है C? A's mother is sister of B. A's mother is sister of B and she has, she has मतलब बी हैज फिर बराबर है ना, and B has daughter C. तो बी की डॉटर कौन है? सी, डॉटर है ना ये, यस और no? Who is 21 year old? How is B related to C? नहीं नहीं, sorry, A's mother, wait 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 wait, नहीं नहीं गड़बड़ हो गई, ए की बेटी है। A's mother is sister of B. A's mother का नाम अभी तक क्लियर नहीं है, वो बी की सिस्टर है। And she has a daughter C. She has a daughter C मतलब कौन? ए की मदर की बेटी है ना वो, मतलब ए की बहन हो गई ना वो, यस और no? And who has a daughter C, daughter C who is 21 year old. How is B related to C? How is B related to C? Maternal uncle या आंट भी हो सकती थी ना, लेकिन बट ऑप्शन में वो नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा बोलो? बी इज, सुनो मैं क्या लिख रहा हूँ देखो, बी इज मैटरनल बोलो अंकल और आंट ऑफ बोलो सी। अब यहाँ पे जो ऑप्शन मेरे अभी ऐसे भी हो सकता है कि maternal uncle, maternal aunt, A और बी, तो ए और बी होता तो उसको प्रेफरेंस मिलता ना, नहीं समझा आपको। ये अंकल है ऐसा कहीं पे भी क्लियर नहीं है, बी का जेंडर कहीं पे भी क्वेश्चन में क्लियर नहीं हो रहा है, यस और नो? क्वेश्चन में जितना इंफॉर्मेशन दिया है उसमें B can be a male character, can be a female character, yes और नो? तो बोलो इसका करेक्ट आंसर क्या है ये ऑप्शन के साथ? Option B, maternal uncle, yes और no? Next, A is D's brother, A is बोलो डीज ब्रदर, तो ए ब्रदर है डी का, बराबर है ना, तो डी कौन है, ए की सिस्टर है या ब्रदर है वो तो पता नहीं। डी इज बोलो बीज फादर, तो बी का फादर, तो अब ए एंड डी कौन है आप बताओ, भाई भाई है कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं? कैसे डी इज बीज फादर मतलब डी मेल कैरेक्टर इतना तो क्लियर है, तो, तो ए एंड डी भाई भाई हुए कि नहीं? भले मैंने लिखते वक्त उधर ब्रदर फादर ऐसे लिखा हुआ है, बट ए डी एक लेवल पे है वो, समझ रहा है क्या? अच्छा, D is B's father, then B and C are sisters, तो बी सी ये सिस्टर्स है, यस और no? How C related to A? C A के लिए कौन है? नीस है या नेफ्यू है? नीस, करेक्ट और नॉट? तो सी इज, सी इज बोलो niece of A, C is niece of A या C is niece to A. Option is it option B? 115 का आंसर ऑप्शन बी है क्या? फिर टफ था बच्चों ये, niece. Next, A is B's brother, A is बोलो बीज ब्रदर, तो सेम क्वेश्चन है क्या? नहीं ना, नहीं। ए इज देखते बीज ब्रदर, तो ए ब्रदर है B, okay. Then C is बोलो एज मदर, तो एक काम करता हूँ इधर नीचे लिख रहा हूँ, ए ब्रदर है ना बच्चों, A is B's brother, C is A's mother, तो इन दोनों की मम्मी सी है, इन दोनों की हो गए ना वो, यस और no. Then D is C's father, तो डी जो है ये सी के फादर है, एक जनरेशन ऊपर लिखा ना मैंने। ई इज बोलो बीज सन, तो ई बी का बेटा है, E son. How is E related to A? How is E related to A? E A के एंगल से कौन है? Nephew. Is related to A, yes और नो? तो बोलो ई इज बोलो नेफ्यू फॉर ए, ए के लिए नेफ्यू है ना वो, तो टू ए क्या आंसर है? टू ए। ए के लिए ई कौन है? ए के लिए ई कौन है? नेफ्यू। आपको नहीं समझ रहा शायद क्वेश्चन कैसे पूछते हो। आपको क्या पूछा है? How is E related to A? A के लिए ई कौन है? कौन है फिर ए के लिए ई कौन है? नेफ्यू। तो correct answer is option B, correct answer is option B. ध्यान है क्या बच्चों सबका? ओके नेक्स्ट 117, A and B are brothers, A and B are brothers, तो ए बी ऐसे लिख देते हैं एक जगह पे, brothers, A B and B are brothers, is daughter of F. ये सेंटेंस बाद में पढ़ेंगे, क्यों बाद में पढ़ेंगे यार? अभी आपने ई कहाँ है पता नहीं है, एफ कहाँ है पता नहीं है, करेक्ट और not? Then F is wife of B, तो ए बी ब्रदर्स है, बराबर ना बच्चों? उसमें कहना है बी एंड एफ एक कपल एक, F is wife of B, F is बोलो wife of B, and A B क्या थे बोलो? इधर देखो मैंने कैसे लिखा, ए बी को सर्कल करके क्या लिखा है देखो जरा एक मिनट, ब्रदर्स, यस और नो? ए बी ब्रदर्स थे and B F husband wife है। कौन हस्बैंड है बी एंड एफ में? बी एंड एफ वाइफ है बी की, करेक्ट है? F is wife of B, E is daughter of F. तो इन बी एंड एफ का बोलो की बेटी है ना ये E, E is daughter, do you agree, of F, E is daughter of F, F is wife of B हो गया। What is the relation of E to A? E A के लिए कौन है? ई इज, हाँ बोलो, niece, niece of A, is niece of A. तो बोलो option C, is it option C? देखो यहाँ पे मैंने ए बी ब्रदर्स लिखा है, बी एफ एक कपल है, समझ रहा है ना? तो ए के लिए एफ कौन है बताओ इस क्वेश्चन में? ए के लिए एफ कौन है? ए के लिए एफ कौन है? सिस्टर इन लॉ, हाँ भाभी, सिस्टर इन एफ के लिए ए कौन है? ब्रदर इन लॉ। ए के लिए बी कौन है? ब्रदर। बी के लिए एफ कौन है? वाइफ। एफ के लिए बी कौन है? हस्बैंड। एफ के लिए ई कौन है? डॉटर। ई के लिए एफ कौन है? मदर। ई के लिए बी कौन है? फादर। ई के लिए ए कौन है? अंकल। ए के लिए ई कौन है? नीस। समझा क्या? दस क्वेश्चन हो सकते हैं ना यार, एक बार एक रिलेशन क्लैरिटी आ गई तो। यस और नो? चलो हंड्रेड एंड सेवनटीन तक आ गए हम लोग। Next one one eight, M and F is a married couple, तो M comma F married couple, M F एक मैरिड कपल है। फिर A and B are sisters, but अभी कुछ नहीं कर सकते, ए एंड बी कहाँ है पता नहीं हमें। A is sister of F, A is sister of F, तो ए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, एम एफ मैरिड कपल है, एम एफ समझ रहा है आपको ये? एम एफ क्या है ये बोलो? मैरिड कपल। हम्म, और क्या बोल रहा है? A is sister of F, A is sister of F, तो ये यहाँ पे मैं पहले तो एम एफ लिख रहा हूँ, समझ रहा है क्या बच्चों? एंड एफ के बाजू में ए लिख दूँ क्या? तो एम एफ एक कपल है एंड एफ ए कौन है? हाँ बोलो, ए इज सिस्टर, तो ए के बाजू में सिस्टर लिख रहा हूँ मैं, ए के बाजू में सिस्टर लिख रहा हूँ, दिख रहा है क्या आपको? अच्छा एफ कौन है फिर? एफ कौन है? एफ कौन है? मेल कैरेक्टर है या फीमेल है? अभी तक तो एफ देख के आप फीमेल बोल रहे हो, ऐसा कुछ क्लैरिटी नहीं है अभी तक।
अभी तक ऐसे कोई क्लैरिटी नहीं है। एम एफ में एम मेल है, ऐसे कुछ क्लैरिटी नहीं है। आप सिर्फ वो एम एंड एफ की वजह से आपको थोड़ा बायस हो गया, समझ रहा है क्या? अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है उसमें। Are you getting this? A and B are sisters, A and B are sisters, तो ए की सिस्टर वापस बी है, यस और नो? तो A comma B are sisters, A B sisters है। ए इज सिस्टर ऑफ, बोलो F, A and B sisters है। Who is B, who is, बोलो B to M, sister in law, sister in law. अब या तो ऐसा भी हो सकता है कि एम का अगर पति है एफ तो वो पति की बहन है, या एम की अगर बी बी एफ है तो, तो बीबी की बहन है वो। तो दोनों केस में पति की बहन या बीबी की बहन, पति की बहन, समझ रहा है ना, या पति के एंगल से बीबी की बहन, जो भी रहेगा उसको बोलते तो हम सिस्टर इन लॉ ही है, यस और नो? तो बोलो who is B to M, बोलो B is hmm sister in law for M, yes और नो? एम के लिए बी सिस्टर इन लॉ, कुछ गया दिमाग में? B sister in law for M, इसमें कुछ क्लैरिटी आया क्या बच्चों? अच्छा बताओ एम एंड एफ में मेल और फीमेल कौन सा है यहाँ पे, हस्बैंड और वाइफ कौन है? क्या ना इसे अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है, या है आपको? आपको ऐसा लग रहा है कि सर एफ कैसे ये होगा? अरे एम एंड नाम है भाई, ए बी रहे थे वैसे नाम दिया उन्होंने, एफ लिखा मतलब वो फीमेल है, ऐसे थोड़ी जरूरी होता है कुछ, क्या होता है? Next, Q is son of P, Q is son of P. चलो Q is son of P, तो चलो मैं यहाँ पे क्यू लिख रहा हूँ, पी ऊपर लिख रहा हूँ, Q is son of P, Q is son of P. हाँ चलो next, X is daughter of Q, तो क्यू के नीचे एक्स लिख रहे हैं, X is daughter of Q, X is daughter of Q. R is aunty, bracket में लिखा है बुआ ऑफ एक्स, एक्स की बुआ है वो कौन? आर, मतलब आर जो है वो समझ रहे हैं ना, क्यू की सिस्टर होगी, क्यू की बोलो सिस्टर, ऑब्वियसली ये फीमेल कैरेक्टर है, यहाँ पे मैं आर के साथ में लिख रहा हूँ, आर की बहन है मतलब वो, यस और नो? आर इज आंटी, बुआ ऑफ एक्स, एंड बोलो L is son of R, तो एल जो है वो आर का बेटा है, एल जो है वो आर का बेटा है, समझा क्या? एल सन है। Then what is L to P, L P के, के लिए कौन है?
बोलो ग्रैंडसन। ऐसे ऐसे कैसे रिलेशन होता है? ऐसा लग रहा है क्या आपको? ये समझ रहा है क्या? मतलब वो समझ रहा है क्या? पी सन एंड फीमेल मतलब पी के बच्चे हो गए ना वो, पी एंड आर, इन दोनों के पी के ही बच्चे हो गए ना वो, आप समझ रहे हो क्या? तो हु इज, क्या क्वेश्चन पूछा है? And L is son, question क्या पूछा है? What is L to P? तो एल पी के एंगल से कौन है? बेटी का बेटा, बेटी का बेटा मतलब कौन हो गया? ग्रैंडसन। तो एल इज, लिख रहे हो क्या आप? एल इज बोलो grandson of P, grandson of P. तो correct answer is option A, correct answer is option A. I hope you are getting this. Next, Rajiv is brother of Atul, Sonia is sister of Sunil, Atul is son of Sonia. Okay okay, एक काम करता हूँ मैं, एक जगह पे राजीव एंड अतुल लिख देता हूँ, ये ब्रदर्स है ना। Sonia is sister of Sunil, ये बाद में देखेंगे। Atul is son of Sonia, तो इन दोनों की मम्मी कौन है? सोनिया। अतुल बेटा है तो राजीव भी बेटा हुआ ही ना। Sonia, Sonia is sister of Sunil, Sonia Sunil sister है सुनील की, समझा ना? हाँ, then Rajiv is brother of Atul हो गया, Sonia is sister of Sunil हो गया, then Atul is son of Sonia हो गया। How is Rajiv related to Sonia? Rajiv Sonia के लिए कौन है? सन। तो राजीव इज बोलो सन ऑफ सोनिया। हाँ बोलो, how is Rajiv related to Sonia? तो राजीव सोनिया का कौन है? बेटा। यहाँ पे तो बेटा है भाई, कोई डाउट है क्या भाई? तुम्हारा उतर रहे राजीव सोनिया का बेटा है तो राहुल कौन है फिर? ये डाउट रह सकता है तुम्हारा, है ना? क्वेश्चन सोनिया गांधी, राजीव गांधी, राहुल गांधी, इंदिरा गांधी और प्रियंका गांधी। हम्म, क्या बोले थे? और भी है ना, छोड़ दो अभी, अपना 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 फोकस करते है ना, अपने को सिर्फ क्या बोले थे भाई? भाऊ माऊ वो, वो प्यार से बोलती है मौसी को, है ना? हाँ बेटा क्या बोलते हो मौसी को? माऊ।
भाई कंट्रोल कंट्रोल, बच्चे का मजाक नहीं उड़ाते यार कुछ भी। कैसे है देखो यार, छोटे बच्चे का मजाक नहीं उड़ाते यार कुछ भी करो, पाप लगेगा तुम्हें। Okay, whether answer is sun. 120 हो गया, 121। There are two film stars, one is father of others son. What is the relationship between, what is the relation of two with each other? Husband and wife. दो फिल्म स्टार है, one is father of other son, दो फिल्म स्टार है, Abhishek and Aishwarya. One is, one is father of others son. अच्छा, one is father of others son, दो फिल्म स्टार है, सुन रहे हो क्या? हस्बैंड वाइफ है वो, समझ रहा है क्या? उनका समझो कोई बेटा है, जैसे लेट्स से अमिताभ एंड जया बच्चन, तो Amitabh is father of Jaya son, Amitabh is father of Jaya son. तो जया और अमिताभ में क्या रिलेशन है? हस्बैंड वाइफ, समझा क्या? दो फिल्म स्टार है, समझा क्या? दो फिल्म स्टार है, उसमें से एक जो है वो दूसरे के बेटे का पप्पा है, समझा क्या? बेटे का पप्पा है, समझ रहा है क्या? मतलब वो बेटा उसका खुद का है, समझ रहा है क्या? कोई डाउट नहीं है उसमें, ठीक है। तो हस्बैंड एंड वाइफ, गंदी सोच है तुम लोग। हम्म, 122। Ramu's mother said to Ramu, क्या बोले रामू की mummy? My mother has a son whose son is Ashwath. How is Ashwath related to Ramu? <clears throat> सोच के बताओ, रामू अपनी मम्मी को क्या बोल रहा है? हम्म, बोलो। रामूज मदर सेड टू रामू, अच्छा रामू नहीं बोल रहा है मम्मी, रामूज मदर, तो समझो चलो यहाँ पे रामूज मदर है, Ramu's mother said to Ramu, my mother, my mother मतलब इसकी मम्मी, बोलो my mother has a son, has a son, कोई सन है बेटा नाम नहीं दिया अभी तक, हुज सन इज अश्वत्थ, तो इसका बेटा अश्वत्थ है, यस और no? How is Ashwath related to Ramu?
तो अभी रामूज मदर है तो ये रामूज के एक जनरेशन नीचे है ना, नहीं समझा आपको ये? Are you getting this? तो रामू एंड अश्वत्थ कजिन, समझा या नहीं? रामू एंड अश्वत्थ ये कौन है? कजिन्स, समझा क्या आपको? अश्वत्थ के पप्पा रामू के लिए कौन है फिर? अश्वत्थ के पप्पा रामू के लिए कौन है? अंकल है या नहीं? अश्वत्थ के लिए रामूज मदर कौन है? आंट, बुआ, यस और नो? आंट है, यस और नो? रामूज मदर, रामूज मदर ये जो अश्वत्थ के पप्पा है उनके लिए क्या है? सिस्टर। कौन है वो? Sister. I hope you are getting this. Okay, तो ये 122 हो गया solve. Next 123, there are 5 houses P Q R S T. P is right of Q, T is left of R and R is right of P. Q is right of S. Which house is in the middle? समझा आपको ये? तो अब यहाँ पे कुछ नहीं है तो हम ऐसा इंटरप्रिटेशन लेते हैं कि every house is facing north, मतलब ये P का राइट क्यों है तो हमारा भी राइट लेंगे फिर हम लोग। नहीं समझा आपको ये? Are you getting this? तो there are 5 houses P Q R S T. P is right of Q, तो P इधर लिखा मैंने और इधर Q, तो P is right of Q लिखा क्या मैंने बताओ? P is right of Q लिखा क्या? ऐसे ही होता है क्या? हम्म, then T is left of R, ये बाद में देखेंगे, एंड राइट ऑफ P, तो T is left of R and right of P, तो P के राइट में लिखना पड़ेगा ना T, एंड T जो है वो R का लेफ्ट है, T is left of R and Q is बोलो right of S, Q is right of S, तो S इधर है, Q is right of S. Which house is in the middle? तो मिडल में कौन सा हाउस है? P, मिडल में हाउस है P. I hope you are getting this. Tough था बच्चों ये। Which house is in the middle? Answer is P. चलो 124 कर रहे हो क्या solve? 124. Five friends are sitting on the bench. Five friends are sitting on the bench. A is to the left of B but to the right of C. Okay, तो ऐसे हम अज्यूम कर लेते हैं कि everybody is facing north, everybody is facing ऊपर देख रहे हैं सब लोग। Five friends are sitting on the bench. A is to the left of B, तो A मैंने B के लेफ्ट में लिया, दिख रहा है क्या आपको? Everybody is facing north my friends, सब लोग नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं, तो A जो है B के लेफ्ट में है क्या बराबर? Okay, A is to the left of B but on the right of C, right of C, तो A जो है वो C के राइट में है, समझा क्या? D is to the right of B, तो D जो है वो B के राइट में लिया। D is to the right of B, but D is to the right of B, but on the left of E, तो E, समझा या नहीं? D is on the right of B, बराबर है ना, but left of E. Who are at the extremes? C and E. तो C and E are at the extremes. C and E are at the, बोलो, extreme. अच्छा, अगर आपने एजम्पशन चेंज किया होता तो आंसर अलग आता क्या? अगर आपने assumption everybody, everybody is facing south लिया होता तो, तो ई एंड सी आता ना, एक्सट्रीम में तो वही रहता ना। फिर भी नहीं समझ रहा आपको मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर आप एवरीबडी इज फेसिंग साउथ भी लिया होता आपने तो क्या आता अरेंजमेंट? ऐसे आता ना, E D B A C ऐसे आता। Are you getting this? But extreme में तो यही दो लोग रहते ना, C and E is the answer. Next, in a college party five girls are sitting in a row, P is to the left of M, तो P जो है मैंने M के लेफ्ट में लिया, P is to the left of M and to the right of O, तो P जो है O के राइट में है। R is sitting to the right of N, R is sitting to the right of N, वो बाद में देखेंगे, but to the left of O, तो O के लेफ्ट में R है, बराबर ना बच्चों? और क्या बोला है? R is sitting to the right of N, तो N इधर है फिर, यस और no? Do you agree? But to the left of O, who is sitting in the middle? O, तो O is sitting in the middle, yes और नो? तो मिडल में O. I hope you are getting my friends. Who is sitting in the middle? O. Next 126 करना है solve. Five boys A B C D E are standing in a row. D is to the right of E, तो D जो है वो E के राइट में ले रहा हूं मैं। Then B is to the left of E, B is to the left of E, but on the right of A, B is to the left of E but on the right of A, right of A, तो B है क्या राइट A के बराबर? D is to the left of C, D is to the left of C, who is standing at the extreme right, बराबर है। C who is standing at the extreme right, correct है। Who is standing in the middle? E, तो E is standing in the middle, yes और no? Standing in the middle, who is standing in the middle? E is standing in the middle. Next, 127 पढ़ रहे हो बच्चों question? Four ladies A B C D and four gentlemen E F G H are sitting in a circle around a table facing each other. Facing each other मतलब like dining table. Yes or no? No two ladies or gentlemen, gentlemen are sitting side by side. समझा ना आपको? मतलब दो लेडीज या दो, दो जेंटलमैन कहीं पे भी साथ में नहीं है, अल्टरनेट है मतलब। सी आपके इधर भी हुआ है क्या ऐसे mistake? C who is, C who is sitting between G and E is facing D, F is between D and A facing G, facing G, H is to the right of B. तो पहले अपने को अरेंजमेंट फाइनलाइज करना पड़ेगा। ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? क्वेश्चन तो बाद में पढ़ेंगे, मैं ऊपर लिखता हूँ, स्पेस है क्या नीचे? ओके कोई तो यहाँ पे मैं ऐसे कुछ लिखता हूँ, ध्यान दे रहे हो क्या सब लोग कुछ? तो एक सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ। कितने लोग हैं टोटल? आठ क्या? टोटल आठ लोग हैं ना? अच्छा, दिस सर्कल 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे लोग हैं ये, यस और नो? तो ये आठ लोग सर्कुलर फॉर्म में बैठे बराबर, फेसिंग ईच अदर, दिख रहा है क्या सबको? फेसिंग ईच अदर दिख रहा है क्या मेरे भाई? They are facing each other 8 person. उसमें से फीमेल्स कौन से? फीमेल्स कौन से? A B C D. And males कौन से? E F G H, E F G H, ये मेल्स है बराबर ना? चलो बोलो क्या क्या बोला उन्होंने, एक एक करके लाइन पढ़ो। नो टू लेडीज हो तो ये तो हम ध्यान रखेंगे बराबर। C who is sitting between G and E facing D. सब लोग प्लीज ध्यान दो यहाँ पे, अभी लिखो मत, पहले मुझे फाइनलाइज करने दो, बाद में कॉपी करो। हो सकता है कि मैं कुछ लिख रहा हूँ वो इरेज करूँ बाद में, आपको भी एग्जाम में पेंसिल से करना पड़ेगा या रफ इरेज करने की तैयारी तो रखना ही पड़ेगा आपको। सी क्या बोला है, who is sitting between G and E. तो एक काम करते हैं, फिलहाल तो मैं जी एंड ई ऐसे ले लेता हूँ, and C is sitting in between, yes और no? C who is sitting between G and E is facing D, तो सी इज फेसिंग डी, तो सी क्या face D, C is facing, दिख रहा है क्या आपको ये डी? हम्म, चलो बोलो और क्या बोला है। F is between D and A is facing G, F is, F is facing G ना, तो एफ कहाँ लिखा मैंने देखो जरा, जी के सामने लिख दिया, बराबर है कि नहीं? हाँ बोलो, F is between D and A facing G, तो डी एंड ए के बीच में, तो ए इधर रहेगा, यस और नो? ए इधर रहेगा कि नहीं? हाँ चलो, H is to the right of B, H is to the right of B. तो अभी अच्छा मुझे बताओ A B C D F G H में से कौन कौन छह लोग आ गए ना यहाँ पे, कौन से कौन से आ गए? ए बी सिर्फ बाकी है ना, यस और नो?
H and H and B बाकी है ना, तो जी के बाजू में कौन आएगा फिर? अभी बी आएगा, क्यों? Male female male female and H इधर ही रहेगा ना फिर, यस और नो? सबसे पहले तो बताइए अल्टरनेटिव हुआ क्या बराबर? A B C D F G, A C B D बराबर है, कोई दो मेल या कोई दो फीमेल साथ में नहीं, आप चेक करो तो मेरे ख्याल से सारे कंडीशन सेटिस्फाई हो गए इसमें। अच्छा सुनो ध्यान से बच्चों, अब कोई बोलेगा नहीं सर मैं ऐसे नहीं ड्रॉ किया, तो हो सकता है कि किसी के लिए ऐसे सबका पोजीशन एक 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 शिफ्ट किया है, मतलब किसी ने बी लिखा है, समझ रहा है ना, बट बी के अपोजिट तुम्हारे लिए बराबर ए ही रहेगा। नहीं समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ? हो सकता है कि तुमने लिखा ही बी इधर लेफ्ट हैंड साइड में, बट बी के अपोजिट यही रहेगा दूसरे डायरेक्शन में, तो ये सेम टू सेम दिखना जरूरी नहीं है, बट अपोजिट कौन है वो टैली होगा बराबर, समझा क्या? क्योंकि कोई सर्कल को स्टार्टिंग पॉइंट नहीं है, एंड पॉइंट नहीं है। इज दैट क्लियर? चलो तो ये ऐसा कुछ अरेंजमेंट होगा फाइनली, दिख रहा है सबको? चलो बोलो क्या क्वेश्चंस दिए, एक बार ये ड्रॉ करो आप। एंड मेरे ख्याल से अगर ये तुमने ड्रॉ कर लिया तो वन टू थ्री तीन क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी दम नहीं है। क्या लगता है आपको? बस ये डायग्राम देख के आंसर, ये देख के आंसर देना है आपको straight way. Do you agree और नॉट? चलो करो आंसर फाइनलाइज। Who are the, अच्छा नेबर्स ऑफ वन लिखा है क्या? ठीक है, करेंगे अपन क्वेश्चन, करेंगे ना अपन क्वेश्चन क्रिएट करेंगे उसमें क्या। हाँ चलो, who are the immediate neighbours of A कर देना। Who are the immediate neighbours of A? A के नेबर्स कौन है? ई एफ, ऑप्शन बी, बराबर है ना? ए के नेबर्स ई एफ है। हाँ चलो बताओ क्वेश्चन नंबर वन क्या था? Who is sitting to the left of A? A के लेफ्ट में कौन है? एफ। अरे श्योर, कैसे लेते हो लेफ्ट राइट? लेफ्ट मतलब क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज समझ रहा है क्या? एंड राइट मतलब एंटी, तो क्लॉकवाइज ए के लेफ्ट, समझ रहा है क्या आपको ये? तो ए के लेफ्ट में अब इमेजिन करो, सोचो तुम ये डाइनिंग टेबल पे बैठे अंदर खाना है, ऐसे सोचो एंड बताओ ए के लेफ्ट में कौन है, तुरंत समझेगा आपको कौन है। एफ। ए के लेफ्ट में कौन है? F. Are you getting this? But समझो, इमेजिन करो, सुनो सुनो एक मिनट, एक आपको लग रहा है कि बट सर क्या इसमें कंफ्यूजन है, ए के लेफ्ट में एफ है तो ए के राइट में भी एफ रह सकता है। अगर समझो ये गार्डन में एक ऐसे पेड़ है एंड पेड़ के बाजू का ये सर्कुलर बेंच है एंड ये बैठे, तो आप बताइए कि राइट में है एफ, सब लोग बाहर देख रहे हैं ना यार, नहीं समझा आपको। अरे गार्डन का टेबल है, उसमें सब लोग क्या पेड़ को देख के बैठेंगे क्या?
गार्डन में ऐसे पेड़ के बाजू में, समझ रहे क्या, सर्कल है ऐसे, एंड सब लोग ऐसे बा-, बैठे हैं, सीनियर सिटीजन बैठे कि नहीं ऐसे शाम को, है कि नहीं? तो आप बताओ ए के राइट में है एफ या लेफ्ट में है? अभी ए के राइट में F, because everyone is not facing centre over here, everyone is, समझ रहा है ना, फेसिंग आउटसाइड। कुछ गया दिमाग में? हाँ चलो, question number 2, E is facing home, बोलो E is facing home, H, correct answer is option D. तो कौन सा क्वेश्चन था ये? 127 हो गया क्या? 127 में कोई डाउट है क्या? बाप रे, बात नहीं कर रहे कुछ। हो गया। 128 करना है सवाल ये। P to W, P Q R S T U V W, 8 लोग हैं मतलब, are sitting in front of one another in 2 rows. तो 8 लोग हैं, चार चार के रोज बनाए रहेंगे फिर उन्हें। ईच रो हैज 4 पर्सन्स, खुद बोल रहा है, बराबर है। P is between U and V and facing north. Who is facing north? P. P is facing north. Who Q is Q, who is immediate left of M, is facing W. R is between T and M. R is between T and M, and W is to the immediate right of V. W is to the immediate right of V. तो थोड़ा पहले फाइनलाइज करना पड़ेगा वर्किंग। ध्यान दे रहे हो बच्चों? ऐसे इमेजिन करो कि ये 4 लोग हैं, 1 2 3 4, ये इधर देख रहे हैं नीचे, ध्यान देख रहे हो, एंड ये और 4 लोग हैं उनके सामने बैठे हुए, 1 2 3 4, और ये फेसिंग नॉर्थ है, तो ऊपर के 4 लोग फेसिंग क्या है बोलो, साउथ, इधर देख रहे हैं, एंड नीचे के 4 लोग फेसिंग नॉर्थ है। कौन 8 लोग है total? P Q R S T U V W. सही है बच्चों, ये नीचे के 4 फेसिंग नॉर्थ है, समझा क्या? 2 रो में बैठे ना यार चार चार लोग। हाँ, चलो पहले हमें फाइनलाइज करना पड़ेगा बच्चों, यहाँ पे प्लीज ध्यान दो, प्लीज ध्यान दो, बाद में लिख सकते हो आप, एक बार फाइनलाइज होने के बाद लिखो। P to W are sitting in front of, uh, one another in 2 rows, each row has 4 persons, each row has 4 person. P is between बोलो U and V and who is facing north. तो एक काम कर लेता हूँ मैं, P यहाँ पे लिख लेता हूँ, देखते बाद में मैं चेंज भी कर सकता हूँ बीच में। हाँ? तो P is between क्या बोला था उन्होंने, U and V, and they are facing, obviously they are facing north, मतलब everybody is facing north ना, P is facing north. Okay then बोलो Q who is immediate left of M is facing W, is facing W. अभी तक कुछ आया नहीं ना, लेकिन यहाँ पे is facing W correct है। R is between T and M, अभी तक T and M भी नहीं आया।
बरोबर है। W is to the immediate right of V. अभी तक मतलब इसे अभी कुछ फाइनलाइज नहीं होने वाला है, आपको और कहीं तो रखना ही पड़ेगा, लिखना पड़ेगा आर्बिट्रेरीली। ऐसे कुछ कंफर्म तो प्लेस नहीं मिल रहा है ना किसी का। यहाँ तक समझा क्या बताओ पक्का? ये अभी ऐसा भी हो सकता है कि ये यू पी वी इधर है ना बच्चों, ये कोई प्लेस फिक्स नहीं है अभी तक। Are you getting my friends? But इतना पक्का है कि you and we के बीच में कौन है? पी। ऐसा भी हो सकता है कि वी इधर आ जाए, यू इधर शिफ्ट हो जाए, ये भी तो पॉसिबल है ना, क्योंकि बिटवीन you and we बोला, इतना ही क्लियर है सिर्फ अभी तक। क्या पढ़ते हैं ना अभी, अभी each row has P is between U and V, यहाँ तक क्लियर हो गया। And facing north, Q is immediate left of M, Q is immediate left of M is facing W. तो डब्ल्यू क्यू के अपोजिट कौन है? डब्ल्यू है। यस और नो? तो कहाँ लिखो क्यू और डब्ल्यू बोलो? Q who is immediate left of M, Q who is immediate left of M is facing W. आप बताओ मुझे, आप बोलो कहाँ लिखना, कहाँ लिखो? पी के साइड में कौन लिखो? पी के बाजू में कौन लिखो? वी के बाजू में कौन लिखो? डब्ल्यू। कहाँ दिखाया है ऐसे? ठीक है, डब्ल्यू इधर आ गया, और डब्ल्यू के सामने कौन? क्यू। इधर क्यू रहेगा। डब्ल्यू का प्लेस फिक्स है क्या लेकिन अभी तक? वो तो फिक्स नहीं है, बट डब्ल्यू के सामने क्यू है इतना पक्का? यस और नो? समझा क्या बच्चों? हम्म, चलो बोलो। P is between U and V हो गया, facing Q is who is immediate left of M is facing W, immediate left of M, Q is immediate left of M, Q is immediate left of M, immediate left of M. तो यहाँ पे एम रहेगा क्या? एम के लेफ्ट में है क्या वो? मुझे तो राइट में दिख रहा है, नीचे देख रहे हो तो एम के लेफ्ट में ही है क्यू, तुम्हारा नहीं उसका, एम का लेफ्ट, एम का लेफ्ट में क्यू है कि नहीं? यस। और बोलो, R is between T and M, R is between T and M, तो आर इधर लिख देते, टी इधर लिख देते, R is between T and M and W is to the immediate, बोलो right of V, W is to the immediate right of V. अब डब्ल्यू वी के राइट में है क्या? अरे श्योर, राइट में, मुझे तो लेफ्ट में दिख रहा है, समझ रहा है ना? W is to the immediate right of V, they are facing north, they are facing north, मतलब डब्ल्यू राइट में है वी के बराबर। तो मुझे लगता है कि this has satisfied all the conditions given. अब जनरली जब ऐसा फाइनलाइज हो जाएगा ना बच्चों, तो क्या करने का, वापस एक बार क्वेश्चन पूरा पढ़ने का और देखने का कि सारे कंडीशन सेटिस्फाई होते हैं क्या, देखने का क्या वापस एक बार। चलो पहला सेंटेंस पढ़ो प्लीज, पढ़ो मेरे भाई। P to W are sitting in front of another in four, two rows, each row has four person. P is between U and V, check करो है क्या आपके सामने है ये, P is between U and V, check करो, समझता है क्या? P is between U and V, हाँ then अच्छा मैंने वी इधर लिखा तो चलता है क्या फिर? You and we के वी यू किया तो चलता है क्या? नहीं चलेगा, क्योंकि वी के राइट में कौन है? डब्ल्यू, तो वी को इधर ही लेना पड़ेगा ना, समझा क्या? हाँ, चलो नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ो यार, ये सारे कंडीशन सेटिस्फाई हो गए क्या बताओ आप मुझे। P is between U and V, P is, P था क्या you and we के बीच में? And facing north. Q who is immediate left of M is facing W, R is between T and M and W is to the immediate right of V. तो ये कुछ फाइनली ऐसे आठ लोग दिख रहे हैं यहाँ पे, दिख रहे हैं आपको भी? उसमें से फेसिंग नॉर्थ कौन कौन है? तो मैं ऐसे लिखा तो चलेगा क्या बताओ? U P V W are facing, are facing north and बोलो T R M Q they are facing, they are facing south. T R M Q are facing south, are facing south, सही है। T R M Q are facing south. चलो बोलो क्या क्वेश्चन पूछा है बताओ एक एक करके। Who is sitting in front of R? R के सामने कौन बैठा है? P. Is it option D? Next, who is to the रह गए, क्या हुआ ये तुम्हारी बुक में भी हुआ है कैसे? Who is to the immediate right of R? R के immediate right R, who is to the immediate right of R बोला है क्या? आर के इमीडिएट राइट में कौन है? एम दिख रहा है यार मुझे तो, समझा ना आपको कौन से डायरेक्शन में देख रहे हैं, सोचो जरा। आर के राइट में कौन बैठा है? टी, टी बैठा है ना, पक्का। Next, in which of the following pairs, in which of the following pairs persons are sitting in front of each other? M V एक दूसरे के सामने है क्या? एंड वो छोड़ के कुछ भी नहीं क्या? और बाकी सब रॉन्ग है क्या? चेक करो। आर वी नहीं है ना एक दूसरे के सामने, टी वी नहीं, एंड you are नहीं, तो M and V are sitting in front of each other. Yes, तो आपने ये U P V W facing north, T R M Q facing south लिख दिया क्या? है लिख दिया क्या मेरे भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये समझा के फिर इस टाइप के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते? One twenty ninth, A to H are seated in a straight line facing north. तो कितने लोग हैं टोटली? आठ है ना, A B C D E F G H, सब लोग फेसिंग नॉर्थ है। सी सिट्स बोलो fourth left of G, D sits बोलो second right of G. Only two people sit between D and A. B and F are immediate neighbours of each other. B and F are immediate neighbours of B and F बाजू बाजू में, मतलब B is not immediate neighbour of A, B जो है ए के इमीडिएट बाजू में नहीं है। H is not the neighbour of D, मतलब एच जो है डी के इमीडिएट बाजू में नहीं है।
तो आप ये सब पढ़ के ये सब कंडीशन सेटिस्फाई करने वाला अरेंजमेंट करो पहले, फिर आप करो। चलो वेट फॉर योर आंसर। आप डायरेक्ट आंसर बताओगे मुझे? A B C D E F G H ऐसे आठ सीट है एंड एवरीबडी इज फेसिंग, बोलो एवरीबडी इज फेसिंग नॉर्थ। तो A B C D E F G H आठ सीट बना रहा हूँ मैं यहाँ पे। अब कौन से किस सीक्वेंस में बैठे क्या वो आप बताओ मुझे, जो भी है सारे कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए। All are facing, all are facing बोलो नॉर्थ, तो ये नॉर्थ इधर है, बराबर है ना? ऑल आर फेसिंग नॉर्थ, सही है, हो गया, यस। तो आप मुझे बताओगे ये आठ लोग कैसे बैठे हो गए बेटा तुम्हारा? बताओ सारे का। अभी तुम करो मेरे भाई, कुछ लोगों का हुआ है वो पहले किया रहेगा उन्होंने शायद, अभी मुझे नहीं लगता कि इतने कम समय में होगा, है ना बेटा? All are facing north, all are facing north. चलो बोलो फटाफट, होगा कुछ ट्रायल एंड एरर, कुछ समझ रहा है ना, कट होगा लिख के फिर लगेगा अरे यार नहीं ऐसा नहीं, अरे यार वैसे नहीं होगा, ये उसके बिना सॉल्व नहीं होगा ये। ऐसे फर्स्ट स्ट्रोक लिख दिया और करेक्ट, ऐसा थोड़ा कम चांसेस है। यस, आप कर रहे हो क्या? हमने सॉल्व किया है यार रेगुलर बैच में ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए। हाँ चलो बताओगे क्या अरेंजमेंट आप मुझे? हाँ बोलो, लेफ्ट से राइट तक बताओ क्या है। एच, पहले एच है क्या? Then C B F A G और कौन? E D. अरे श्योर अबाउट दिस? ठीक है, लाइव स्ट्रीम में भी आंसर बताया भाई किसी ने, तो ये सिद्धांत। चलो ये ऐसा कुछ आंसर है, ये आंसर है क्या? हाँ बाकी लोगों ने लिख लिया ना, डायरेक्ट देख के कॉपी पेस्ट, लेकिन रहेगा ही, पूरा भरोसा है दोस्तों पे, इंटेलिजेंट ही उतना भरा पड़ा है ना। हाँ चलो एक काम करते हैं, ए एंड एच आर ये जो भी दी, आपने दिया है ये सारे कंडीशन सेटिस्फाई करता है क्या चेक करेंगे। C sits fourth left of G, तो जी के फोर्थ लेफ्ट में सी है क्या बताओ? तो ये जी के first left, second left, third left, fourth left, ये कंडीशन तो सेटिस्फाइड है। जी सिट्स बराबर है ना? हाँ, तो C sits fourth left of G, D sits बोलो सेकंड राइट ऑफ जी, तो जी के सेकंड राइट में डी है, है या नहीं? हाँ नेक्स्ट बोलो, और क्या बोला था? Only two people sit between D and A, तो बोलो डी एंड ए के बीच में कौन कौन है? जी एंड ई, दो लोग है क्या बराबर? हाँ, then B and F are immediate neighbours of each other, तो बी एफ बाजू बाजू में है क्या? बी एफ बाजू बाजू में है क्या? है या नहीं? B is not immediate neighbour of A, तो ये भी बाजू में नहीं है ना। And H is not the neighbour of D, H and D बाजू बाजू में नहीं है, ये भी क्लैरिटी है। तो सारे कंडीशन सेटिस्फाई करने वाला यही अरेंजमेंट है। यस और नो? चलो बोलो, पहला क्वेश्चन क्या था? बोलो मेरे भाई, क्या क्वेश्चन था? Who among the following sits third to the right of C? C के राइट में थर्ड कौन है? ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, कौन है फिर बोलो? A. The correct answer is A. Third right of C. The correct answer is option C. The correct answer is option C. Next, which of the following represents person seated at two extreme ends of the line? Extreme line में कौन है? D and H. D and H extreme में है, है या नहीं? What is the position of H with respect to F? F के एंगल से H कौन है? F के एंगल से H कौन है बोलो? Third left, third to the left, third to the left. तो H के, F के एंगल से H पूछा था ना, तो F के एंगल से लेफ्ट में फर्स्ट कौन है? B. सेकंड कौन है? C. And third H. Fourth question, how many persons are seated between A and E? A and E के बीच में कितने लोग हैं? वन। तो correct answer is option A. Correct answer is option A. तो ये चारों क्वेश्चन का आंसर हम दिए क्या बच्चों? यस और नो? कुछ गया दिमाग में? Next 130, given that A is mother of B, तो A is mother of B, तो A मदर है B की। Then C is son of A, तो C son of A. D is brother of E, वो बाद में देखेंगे। E is daughter of B, तो E डॉटर है, E is daughter of बोलो B। और क्या बोला था उधर ऊपर पहला एक sentence, D is brother of E बोला था, तो D, D ब्रदर है E का, बराबर है ना, मतलब B के बच्चे हैं ना ये दोनों। Who is grandmother of D, repeat question है शायद, जो भी है। तो D's grandmother is, D's grandmother is A, D's grandmother is A. अच्छा बताओ बच्चों, ऐसे हजार भी क्वेश्चन सॉल्व किए तो आप एग्जाम में अल्टीमेटली आपको करना है। अब direction sense related, blood relation related, coding decoding related, मेरे ख्याल से मैंने सफिशिएंट क्वेश्चन यहाँ पे लिए, even though it seems 130 questions over here. क्या लगता है आपको, यस और नो? आप देखो कोडिंग डीकोडिंग के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस लिए कि नहीं, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के कोड पैटर्न, समझा क्या नहीं? अच्छा, नंबर सीरीज के रिलेटेड क्वेश्चन लिए क्या? नंबर सीरीज के रिलेटेड क्वेश्चन आए क्या बराबर? रिलेशंस के रिलेटेड सब कुछ बहुत सारे क्वेश्चंस आ गए, डायरेक्शन टेस्ट के रिलेटेड भी आ गए, सिटिंग अरेंजमेंट का भी हो गया, समझा या नहीं? अभी हार्डली कुछ आपका स्टडी मटेरियल देखोगे तो हार्डली एक्सप्लेनेशन वाइज देखा जाए तो दो दो पेजेस के चैप्टर है, लिटरली दो दो पेजेस। डायरेक्शन टेस्ट तो आधे पेज का चैप्टर है, उन्होंने अगर जहाँ पे शुरू किया है उसी पेज पे वो चैप्टर खत्म हुआ है एक्चुअल में। यस और नो? तो I hope you understood everything of this. तो इसके साथ में other than index number we have completed everything. तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इंडेक्स नंबर का देखो छोटा सा चैप्टर है, बट एग्जाम को टाइम है तुम्हारे पास अभी भी, तो इंडेक्स नंबर्स के सारे लेक्चर देख लेना। एक एक घंटे के हार्डली कुछ 8-9 lectures है, सात आठ लेक्चर, आठ lectures है, मतलब 2 घंटे का एक लेक्चर पकड़ा तो 4 lectures है, है या नहीं? एंड इतना बेसिक्स है, आप देखोगे तो आपको लगेगा इसमें कुछ भी नहीं है, बट वो एक बार तो देखना पड़ेगा। रिवर्स फॉरवर्ड करते रहते हो आप, वही मोबाइल पे पड़े रहते हो, बट वही मोबाइल पे अपने lectures भी है, ये आप भूल जाते हो कई बार, बराबर है, देख सकते हो। उसके बाद में हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। आज फिर भी मैं स्टार्ट करूंगा, अभी हाफ एन आवर बचा है तो जितना समझता है उतना समझने दो, चलेगा क्या? एंड उसके बाद में आप लेक्चर देखो और फिर उसके बाद में रिवीजन का एक सिर्फ एक लेक्चर हम बाद में कंप्लीट करेंगे, चल सकता है ऐसे? Otherwise can I say this batch is over other than one lecture? But आपको इंडेक्स नंबर्स के लेक्चर देखना पड़ेगा। ये पॉसिबल है क्या या नहीं हो पाएगा? डेटा ज़्यादा कंज्यूम होगा ना? हाँ है ना, हो पाएगा ना उतना? थैंक यू। तुम्हारे डेटा में मेरे लेक्चर के लिए स्पेस मिल गया, मतलब मैंने पुण्य किए रहेंगे कुछ, है ना अभिषेक? यस, करना है फिर इंडेक्स नंबर स्टार्ट। इंडेक्स आज स्टार्ट कर देते, बाद में आप लेक्चर देखने के बाद और एक, तो next lecture is going to be the last lecture of this batch. Okay, बहुत दुख हुआ ना?
इतना दुख हो रहा है तो पास हो जाओ। करीबन 102 से 103 लेक्चर्स इंटर कॉस्टिंग के, ठीक है, अगर सच्ची में दुख हो रहा है तो ठीक है। तो क्या करना है, इंटर में मिलना है या फाउंडेशन नहीं फर्स्ट? इंटर में क्या बेटा जा रहे इंटर? हम्म, मुझे लगा तुरंत सीए इंटर में जा रहे। ठीक है, चलो फिर लास्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं, index numbers. Index numbers, okay. आप कब लेक्चर्स कंप्लीट करोगे वो बचे हुए वो रेगुलर बैच कहाँ से देखोगे? बहुत सारे लोगों ने देखे एंड जिन्होंने नहीं देखे वो कब कंप्लीट करेंगे? दो दिन में? या वो टेस्ट सीरीज है, ये है, वो है, बहाने तो सौ है अपने पास, है ना, सौ बहाने हैं ना। डेरिवेटिव्स इंटीग्रेशन तो देखा ही नहीं रहेगा। देखो मेरे भाई, एक क्वेश्चन भी हो सकता है कि आपका रिजल्ट चेंज करे। समझ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। Are you getting this? एक अच्छी ज़िंदगी एंड बाद में ख़राब ज़िंदगी, इसमें क्या डिफरेंस है जो फ्यूचर में आपको पता चलने वाला है, बट उसके रूट्स अब यहाँ पे है। समझ रहा है क्या? इस स्टेज पे आप क्या मेहनत करते हो, कितनी मेहनत करते हो, ये डिटरमाइन करता है तुम्हारा फ्यूचर। करेक्ट है? Particularly when you are at foundation level. तो थोड़ा सिंसियर बनो अपने करियर के लिए। हो सकता है ना, अपना जो एक प्लान है भाई, आज अपने को इतना करना है तो करने का ही फिर पॉसिबल है ना। यस, तो इंडेक्स नंबर के सारे लेक्चर्स कंप्लीट करोगे, उसके बाद में ही अपने को ये रिवीजन कंप्लीट करना है। पॉसिबल है या नहीं है? सर पढ़ाते ही नहीं है, सब यूट्यूब पे देखने के लिए बोलते हैं ना, सर कुछ भी नहीं पढ़ाते, हमारे सर टाइम पास करते, आके नाचते गाना गाते, है कि नहीं? कितने नंबर ऑफ आवर्स अपन ने स्पेंड किए पता है ना अपने को? यस। इसके बावजूद में अपन मैथ्स में फेल होते तो यार क्या मतलब इज्जत रही यार, है या नहीं? एक्चुअल में बताओ, फेल होना जस्टिफाइड है क्या? ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा भाई? ठीक है यार, 65 मार्क्स आए, 70 आए, 69 आए, 73 आए, 76 आए, ये समझ सकते हैं। ये कोई अच्छा स्कोर नहीं है बट समझने लायक है, बराबर है कि नहीं? तुम्हारे लिए तो अच्छा ही होगा ये, 76। ओके चलो इंडेक्स नंबर्स देखते हैं, जस्ट कुछ 15 20 25 मिनट कंटिन्यू करते चलेगा ना? जितना हो सकता है उतना देखेंगे। उसके बाद में last next lecture is going to be last lecture of this comprehensive revision, ठीक है। चलो index numbers, often we encounter, हाँ बोलो, news of price rise, news of Price rise, GDP growth, पढ़ो please, production growth etcetera. It is important for students of chartered accountancy to learn techniques of measuring growth, rise or decline of various economic and business data and reporting it with the help of index numbers. With the help of index numbers. क्या एग्जाम्पल्स है इंडेक्स नंबर्स के बताओ? एग्जाम्पल्स आप बताओ, आप जो जानते हो एग्जाम्पल बताओ, एग्जाम्पल्स ऑफ इंडेक्स नंबर्स। हाँ बोलो, अपने इकोनॉमिक्स में वगैरह आया रहेगा ना कुछ तो। Econ examples of index numbers, cost inflation index, cost inflation index, then wholesale price index, WPI पढ़ा रहेगा आपने, wholesale price index, human development index HDI, human development index, very good, Sensex, Nifty, बराबर है ना, ये भी इंडेक्स नंबर्स ही है ना, एक्सेट्रा, और बहुत सारे इंडेक्स नंबर्स है। आप समझ रहे हो बच्चों? अच्छा, ये सेंसेक्स ये भी एक इंडेक्स नंबर है क्या? Yes, it is representing relative share prices of 30 top listed companies on Bombay Stock Exchange, and Nifty is, बोलो, relative share price of top listed companies, top 50 listed companies on National Stock Exchange, Nifty 50, इसलिए तो बोलते हैं ना हम लोग उसको। Yes or no? And Sensex is based on share prices of 30 top listed companies on Bombay Stock Exchange. तो हम लोग क्या बोलते हैं, सेंसेक्स का क्या हाल है आज, 300 पॉइंट ऊपर है, 200 पॉइंट ऊपर है, इसका मतलब क्या है? अच्छा, सेंसेक्स ऊपर जा रहा है, कोई कंपनी के शेयर प्राइस नीचे आ ही नहीं सकते क्या? आ सकते हैं। सेंसेक्स ऊपर है तो एक आध कंपनी का शेयर प्राइस डाउन ही है, ऐसा भी हो सकता है, बट सेंसेक्स जनरली ऊपर जा रहा है तो हम क्या बोलते हैं, overall share prices are rising, overall share prices are rising, क्योंकि वो 30 टॉप लिस्टेड कंपनीज का रिप्रेजेंटेटिव नंबर है वो Sensex, and 50 top listed companies on National Stock Exchange का एक इंडिकेटर क्या है, निफ्टी। क्या है? Nifty. Are you understanding this? WPI, wholesale price index. आज बताओ आप मुझे, आज दो, हम अप्रैल में 2022, मई 2022 में, बराबर है ना, आपको पिछले कुछ महीनों से ऐसा फील आ रहा है कि नहीं यार हर चीज महँगी हो गई यार। हो सकता है कि आपके पापा से आप पहले 10,000 रुपये लेते थे महीने का, एंड हो सकता है कि आपने रिसेंट में पापा को रिक्वेस्ट किया कि पापा 10,000 में कुछ नहीं होता है अभी, आपको 12,000 देना पड़ेगा या 11,000 देना पड़ेगा। पॉसिबल है ना? यस और नो? अभी कुछ दिनों के पहले मैं और प्रशांत बात कर रहे थे, ओके, मैं उसको प्रशांत को पूछा कि भाई ये तू जो ये काम कर रहा है छोटा मोटा जो भी कुछ काम है, इसको कितना खर्चा आ रहा है? तो वो बोला कि यही काम मैं अगर लॉकडाउन के पहले के प्राइसेस पे करता तो 8 लाख रुपए में हो जाता, अब 15 लाख रुपए लग गए, अब 15 लाख रुपए लग गए। मतलब वो क्या इनडायरेक्टली बताना चाहता है, कि ऑलमोस्ट प्राइसेस डबल हो गए, पेंट के प्राइसेस, समझ रहे हैं ना, वायर के चार्जेस, स्विचेस के चार्जेस, या जो भी कुछ बोर्ड्स वगैरह रहेंगे, whatever it is, ply, correct है, जो भी कुछ इंटीरियर डेकोरेशन में यूज होता है उसका प्राइस ऑलमोस्ट टू टाइम्स हो चुका है, वो बताना चाहता है। यस और no? Are you getting my friends? Simple है, कोई भी, जैसे मैं और, अ, प्रशांत कुछ चार, चार दिन पहले एक, अ, मुंबई गए थे, उसमें कोई एक ड्राइवर था, वो हमें बता रहा था कि सर, अ, ये 46 रुपीज़ या 47 रुपीज़ पर किलोग्राम कुछ तो गैस था पहले, ओके, एंड वो बोल रहा है कि पिछले तीन महीने में इसका प्राइस करीबन 79-80 तक पहुँच चुका है, 79-80 तक पहुँच चुका है, तो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, करेक्ट है। बट वो बोल रहा है कि सर ये प्राइस डबल हो चुके हैं, बट ये जो प्राइसेस है रेट पर किलोमीटर ये वहीं पे है, तो पूरा हमारा मार्जिन कम हो गया है सर, अब कुछ भी नहीं कमाते हम लोग, हम लोग अभी कुछ भी कमा नहीं पा रहे। Are you understanding this? तो कहीं ना कहीं वो क्या बताना चाहता है, बोलो प्राइसेस बढ़ गए, तो मतलब इंडिविजुअल ओपिनियन रहते हैं ऐसे प्राइसेस के। Are you understanding this? But एक देश के लेवल पे प्राइसेस बढ़ रहे, इसका एक फॉर्मल नंबर चाहिए ना आपको, उसी को हम क्या बोलते हैं फिर, कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स। क्या बोलते हैं? कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स, जो आपको बताता है कि देश में महँगाई कितनी बढ़ रही है, देश में महँगाई कितनी बढ़ रही है। Are you understanding this? या तो समझो आपको standard of living of the people के एंगल से कंट्रीज का रैंकिंग करना है। क्या करना है? कंट्रीज का रैंकिंग करना है, कौन से देश में सबसे अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, standard of living, women safety, समझ रहे हैं ना, हाइजीनिक कंडीशंस, इसके बेस पे देश को रैंकिंग देते हैं ना हम लोग, करेक्ट और नॉट? अनफॉर्चुनेटली इंडिया का रैंक डेढ़ सौ के ऊपर है, समझ रहा है कि नहीं? डेढ़ सौ मतलब एच डी आई वाइज हम पहले एक सौ पचास में भी नहीं है जब मैंने देखा था तब तो। आई एम श्योर अभी उससे डिटोरेट हुआ रहेगा, इंप्रूव तो होने का चांस ही नहीं है। आप समझ रहे हो बच्चों? जब मैं पढ़ा था तो शायद H D I wise I think Singapore was number one, H D I wise जब मैं पढ़ा था तब सिंगापुर वाज नंबर वन, मतलब वहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के एंगल से नो डाउट ये पॉपुलेशन भी आप डायरेक्ट इंडिया और इनका कंपैरिजन नहीं हो सकता, उनका पॉपुलेशन पिंपरी चिंचवड जितना भी नहीं है, पूरे सिंगापुर का पॉपुलेशन, पूरे सिंगापुर का पॉपुलेशन कितना नहीं है, पिंपरी चिंचवड अकुर्डी और निगड़ी मिला लिया तो ये बड़ा है, आप समझ रहे हो ना, पूरे सिंगापुर से, आप समझ रहे हो। तो डायरेक्टली कंपेयर करना इतना आसान नहीं है, बट आप समझ रहे हो H D I wise, H human development index, मतलब लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, समझ रहे हैं ना, लोगों का डिसीज का क्या लेवल है, average expectancy, average age, average expectancy birth क्या होता है, लॉन्गिटिविटी ऑफ लाइफ जिसको बोलते हैं हम लोग, ये सब कंसिडर करके एच डी आई कैलकुलेट होता है। तो एक नंबर, एक नंबर जो क्या बता रहा है? ह्यूमन डेवलपमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, is known as human development index. ये सिर्फ एग्जाम इंडेक्स नंबर के मैं एग्जांपल दिया, समझ रहा है कि आपको लिखा क्या आपने? Examples are cost inflation index, then wholesale price index, HDI, Sensex, Nifty etcetera. Index number is, हाँ पढ़ो डेफिनेशन ऑफ इंडेक्स नंबर पढ़ो। Index number is a ratio और एवरेज ऑफ रेशियोज। देखो बच्चों, नहीं तो यही क्वेश्चन आएगा एक आध, और उसमें से कोई तो एक आधा फिलिंग द ब्लैंक्स रहेगा ऐसे कुछ, तो आपको पढ़ना पड़ेगा ना। Index number is a ratio और एवरेज ऑफ रेशियोज ऑफ बोलो prices, quantities, values where two और more periods are involve, two और more time periods are involve and one of which is the base period. इसको अंडरलाइन करो, one of which is the base period. तो बेस पीरियड क्या होता है बच्चों? एक पर्टिकुलर ईयर जिसके साथ हम कंपेयर करते हैं, जिसके साथ हम कंपेयर करते हैं। जब भी हमें फाइंड करना है कि इस साल का प्राइस लेवल क्या है, तो हमें किसी के साथ तो कंपेयर करना पड़ेगा कि नहीं? तो हम जिस ईयर के साथ प्राइसेस कंपेयर कर रहे हैं उस ईयर को हम क्या बोलते हैं? Base year. The time at the base time period serves as a बोलो standard point for comparison, standard point for comparison. Are you understanding this? तो जिसके साथ भी, भी हम कंपेयर करते हैं ना बच्चों, जिसके साथ भी, भी हम कंपेयर करते हैं, preferably it should be a normal year, preferably it should be a, हो सकता है कि किसी कॉन्टेक्स्ट में आपको प्रशांत सर ने बताया रहेगा, जब भी हम दो साल का कंपैरिजन करते हैं, डिमांड, सप्लाई, जीडीपी, समझ रहे हैं ना, तब हम किसके साथ कंपेयर करना चाहिए बच्चों? इस साल में सब सही चल रहा है या गलत चल रहा है, ये जानने के लिए हमने कौन से ईयर के डेटा के साथ कंपेयर करना चाहिए? नॉर्मल ईयर के साथ में। अब स-, समझो, सुन रहे हो क्या बच्चों, एक पर्टिकुलर ईयर में मान लो इंडिया, इंडिया एंड चाइना का वार हुआ था, समझो 2018 में इंडिया चाइना वार हुआ था, सुन रहे हो क्या? एंड वो सात महीने वार चला था, सात महीने वार चला था, तो सात महीने वार सिचुएशन से गुजर चुका है ना इंडिया। बहुत सारे कंपनी इंडिया के फैक्ट्रीज बंद है, बहुत सारा इकोनॉमिक फ्लक्चुएशन है, समझ रहा है क्या? गवर्नमेंट वो वॉर में ही बिजी है, इकोनॉमी की तरफ ध्यान देने को भी किसी को टाइम नहीं है। अब बताओ 2019 का जीडीपी जब मैं कंपेयर कर रहा हूं तो 2018 के साथ मैंने कंपेयर करना चाहिए क्या? नहीं करना चाहिए। क्यों? 2018 से तो अच्छा ही दिखेगा ना 2019 में। क्यों? 2018 ये अबनॉर्मली खराब ईयर था, अबनॉर्मली, तो हम अबनॉर्मल डेटा के साथ कंपेयर करके खुश होने में मतलब नहीं है ना यार। यस और नो? किसके साथ कंपेयर करना चाहिए? नॉर्मल ईयर के साथ कंपेयर करना चाहिए। किसके साथ? नॉर्मल ईयर के साथ कंपेयर करना चाहिए। I hope you are understanding this. या समझो एक आध, जैसे कि समझो मेरा इनकम है, सुन रहे हो क्या? समझो मैंने इनकम बता दिया अपना, लेट से 2004 से लेके अभी तक का इनकम बता रहा हूँ। लेट से 2 करोड़, 3 करोड़, 2.5 करोड़, 3.5 करोड़, 4 करोड़, 5 करोड़, 3.5 करोड़, 4 करोड़, 10 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़, एक सिर्फ 10 करोड़ है बीच में। समझो उस वक्त मुझे केबीसी में मैं 7 करोड़ जीता था, समझाया नहीं? उस साल में मैं केबीसी में 7 करोड़ जीता था, तो अदरवाइज मैं मेरे औकात तो 2.5-3 करोड़ की है ना, यस और नो। बट उस साल पे 10 करोड़ इनकम था ना मेरा। ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? तो अब अगले साल जब 3 करोड़ हो जाएगा तो मैं ये बोलूँगा कि अब पिछले साल 10 करोड़ अभी 3 करोड़, पूरा एफिशिएंसी डाउन हो गया यार इस साल। ऐसे सोचना चाहिए या नहीं चाहिए? नहीं चाहिए। क्यों? जिस साल केबीसी में 7 करोड़ जीत गए वो कोई नॉर्मल ईयर नहीं है ना, राइट? केबीसी में मतलब हर साल अमिताभ बुलाएगा और 7 करोड़ देगा क्या? आप समझ रहे हो क्या? ये अबनॉर्मल, ऐसा कोई तो एक अबनॉर्मल इंसिडेंस है ना वहाँ पे। I hope you are getting my friends. तो कंपैरिजन शुड बी विद द, बोलो, नॉर्मल ईयर। एक सेंटेंस लिखो इधर, comparison should always be with the normal year. Comparison should always be a, बोलो, लिख रहे हो क्या? Comparison should always be with the, yes, comparison should always be with the, बोलो, normal year. Comparison should always be with the normal year. And normal year मतलब कौन सा? The year in which major economic fluctuations have not taken place. The year in which, रट्टा मारने की जरूरत नहीं, बस याद करो, समझ रहे हैं? बस इतना ध्यान रखो, वो वैसे भी एमसीक्यू पैटर्न है, हमें कौन सा डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखना है, समझा ना? नॉर्मल ईयर मतलब कौन सा? बोलो, the year in which major economic fluctuations have not taken place. I hope you are getting this. Okay, there are, there are two broad types of index numbers. कौन से है? सिंपल इंडेक्स नंबर्स, लिखो सिंपल इंडेक्स नंबर्स, शायद नीचे भी दिया रहेगा उन्होंने, simple index numbers and composite index numbers. And कौन से? Composite index numbers. Simple index numbers and, बोलो बच्चों, composite index numbers. Simple index numbers and composite index numbers. Simple index number is computed for, बोलो, one variable, whereas composite index numbers are calculated for two or more variables. Most index numbers are composite in nature. Underline करो उसको. Most of the index numbers are composite in nature. Most of the index numbers are composite in nature. Next sentence वो भी आपको याद रखना है. कौन सा है? बोलो. All index numbers are unit free. Index number को यूनिट नहीं होता कुछ. इंडेक्स नंबर को ऐसे कुछ किलोग्राम्स, मिलीग्राम्स, लीटर्स ऐसे कुछ होता है क्या? नहीं. All index numbers are unit free. All index numbers are unit free. Issues involved in the construction of index number are, आप पढ़ लो ये बस. इंडेक्स नंबर जब हम बनाते हैं तो क्या-क्या कंसीडर करते हैं, ये थियरी है, इसके डेप्थ में नहीं जाएँगे हम लोग, समझ रहे हैं? इंडेक्स नंबर्स बनाते हो तो हम क्या-क्या कंसीडर करते हैं, बोलो. Data, selection of data, then base period, then selection of weights, use of averages, Choice of variables and selection of formula, and selection of formula, selection of data. देखो बच्चों, इसमें से एक एक पॉइंट पे पूरा लेक्चर भी हो सकता है। सबसे पहला पॉइंट क्या है? Selection of data. Data कौन सा सेलेक्ट करते हैं डिसीजन मेकिंग के लिए, डेटा कौन सा सेलेक्ट करते हैं? तो अभी जनरली हम सैम्पलिंग सर्वे करते हैं। क्या करते हैं? सैम्पलिंग सर्वे करते हैं एंड सैम्पलिंग सर्वे करके डेटा लेते हैं हम लोग, यस और नो। बट इंडिया में बहुत सारे स्टैटिस्टिशियंस का ओपिनियन है, सुन रहे हो क्या, कि इंडिया में ट्रू डिसीजन मेकिंग इम्पॉसिबल है, क्योंकि इंडिया में कभी ट्रू डेटा अवेलेबल ही नहीं रहता। बहुत सारे स्टैटिस्टिशियंस का ये ओपिनियन है। क्या इंडिया में ट्रू डेटा कभी अवेलेबल ही नहीं होता किसी भी चीज में हमें डिसीजन लेना है, correct. Most of the times India में मैनिपुलेटेड डेटा हमारे सामने आता है। कौन सा डेटा? मैनिपुलेटेड डेटा, जो लोगों ने अपने हिसाब से बनाया रहता है। इनफैक्ट बहुत सारी, बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी होगा ये स्टेटमेंट मेरा, फिर भी बोलता हूँ कि इंडिया में बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि जो हम हिस्ट्री पढ़ते हैं ये भी काफ़ी हद तक मैनिपुलेटेड है, ये भी काफ़ी हद तक मैनिपुलेटेड है, रियल सच हमारे सामने है ही नहीं, करेक्ट। बहुत सारे जो भी पढ़े लोग गिने चुने लोग थे पहले, उन लोगों ने अपने हिसाब से हिस्ट्री लिख दिया है, अपने हिसाब से हिस्ट्री लिख दिया है। तो जो हम बोलते हैं ना कि ऐसा हुआ था, ये उसका था, ये ऐसा हुआ था, ये वो, ये हम किसके बेस पे बोल रहे हैं यार, हम किसके बेस पे बोल रहे हैं बताओ ना। कोई तो बुक में पढ़ा है हमने, क्या ऑथेंटिसिटी है वो बुक का, समझा है नहीं? आपको किसने बोला कि वो बुक सच बोल रहा है, करेक्ट और नॉट? जो भी कुछ है, हम लोग कुछ भी एक आधा पिक्चर देखते हैं, हम लोग बोलते हो और यार ये लोगों ने ऐसा किया, वो लोगों ने ऐसा किया। किसने बोला आपको वो कि मूवी में दिखाया हुआ सब सच है, है या नहीं? किसने बोला है मूवी में? उसके द-, दस, दस बुक्स है जो उसको कॉन्ट्राडिक्टरी ओपिनियन दे रहे हैं। ओनली थिंग is that आपने वो पढ़े नहीं या उस पर मूवी बना नहीं, यस और नो? आप बस थिएटर के बाहर निकले, बस इनकलाब जिंदाबाद बोलते हुए, इज इट राइट और नॉट? तो सीधी सी बात है ना, वो डेटा सही है, किसने बोला, करेक्ट और नॉट? ये तो आपको आपके सामने वैसा प्रेजेंट किया गया ना, करेक्ट और नॉट? डायरेक्टली नहीं बता सकते तो आप इनडायरेक्टली बताओ, लेकिन डायरेक्टली नहीं बता सकते कि हमें वोट करो, ऐसा करो वैसा करो, तो फिर आप थोड़ा दूसरे एंगल से, करेक्ट और नॉट? बट कहीं ना कहीं डेटा तुम्हारे सामने एक मैनिपुलेट होके आता है ना। मैं किसी एक के लिए एंगल से नहीं बोल रहा हूं, ये इंडिया का हिस्ट्री रहा हुआ है, करेक्ट है। मोस्ट ऑफ द टाइम हमारा महाराष्ट्र में सबसे बड़ा भगवान महाराष्ट्र का शिवाजी महाराज, उसके बर्थ डेट पे कंफ्लिक्ट है। लिटरली दो डेट्स है जहां पे दोनों, दोनों डेट पे मनाया जाता है।
Is it right और नॉट? मतलब आप इमेजिन कर सकते हो हिस्ट्री में, राइट, क्या कितने प्रॉब्लम्स है, करेक्ट और नॉट? हम जो पढ़ते हैं, राइट, उस पे 10 लोगों का अलग-अलग ओपिनियन है, करेक्ट है। Selection of data is a big issue, selection of data is a big issue. कोई कायदा कानून बनता है ना बच्चों, तो उसके लिए भी का-, कायदा कानून बनाने के लिए वो डेटा रेफर करते कि नहीं? बट प्रॉब्लम ये है कि वो डेटा ही मैनिपुलेटेड रहता है। प्रॉब्लम ये है कि वो डेटा ही मैनिपुलेटेड रहता है। आप समझ रहे हो या नहीं? ओके, आई डोंट नो, एक अभी अश्वती मैम मुझे बता रहे थे कि बुक वो पढ़ रहे हैं और वो बुक में लिखा था, वो बुक के ऑथर ने क्लियरली बुक में लिखा है कि इंडिया में 2/3 of the rape cases are fake, 2/3 of the rape cases are fake. ऐसे वो बुक के ऑथर ने लिया है ना, वो बुक जो है वो स्टैटिस्टिक इंडिया के कोई स्टैटिस्टिकल अथॉरिटी वहाँ कोई एजेंसी में 10 साल काम किए हुए, समझ रहा है? और वो क्या बोल रही है, 2/3 of the rape cases are fake and बहुत सारे रेप केसेस तो अनरिपोर्टेड ही रहते हैं। एंड फेक क्यों रहते, समझ रहा है क्या? फेक क्यों रहते? बस वो बदनामी करने के लिए, समझ रहा है कि नहीं, किसी की बदनामी करने के लिए। अब ये, या वो हो सकता है कि उन दोनों का एक्चुअल में कुछ प्यार है, समझ रहा है कि नहीं, बट कास्ट रिलीजन कुछ प्रॉब्लम रहता है, फिर उस केस में बोलते थे एक काम करो उसके ऊपर केस कर देते अपन, वो जेल में चला जाएगा। तो ऐसे केस एक दो नहीं है, कितने, 2/3 है। तो उसने कोई तो एक पर्टिकुलर पीरियड लिया, पर्टिकुलर पीरियड लिया एंड उसमें से, एंड ये, ये हाई कोर्ट ने बताया हुआ नंबर से अभी कि 600 केसेस आए थे, उसमें से 400 फेक थे, उसमें से 400 फेक थे। आप समझ रहे हो क्या? अब बताओ उसके लिए रिलेटेड हमें कायदा कानून बनाना है, उसके लिए कुछ डेटा चाहिए होगा कि नहीं हमें, कि ये डेटा के बेस पे हम कानून बनाएँगे, कहाँ से लाएँगे डेटा? समझा ही नहीं। डेटा तो पूरा मैनिपुलेटेड है, डेटा तो पूरा, क्या लगता है आपको पुलिस स्टेशन में डेटा बनता है, ग्राम पंचायत में डेटा बनता है, तहसील ऑफिस में डेटा बनता है, कलेक्टर ऑफिस में डेटा कंपाइल होता है, कितना ऑथेंटिक रहेगा ना, कितना ऑथेंटिक डेटा रहेगा नहीं, करेक्ट और नॉट? एंड इसके बेसिस पे बना हुआ कानून है, मतलब एक तो डेटा प्रॉब्लमेटिक, ऊपर से ये डेटा रेफर करके जो लॉ बनाया गया वो लॉ कितना प्रॉब्लमेटिक होगा। ओवरऑल स्टैटिस्टिक्स समझ रहे हैं ना, इसमें डेटा का रिलेटेड ही इशू है ना। अब चलो रियल इश्यूज बाद में देखेंगे, अब अपन रिवीजन कर रहे हैं सिंपल। अब मैं आपको बता रहा था कि इस पे एक पॉइंट पे भी 2 घंटे का भाषण हो सकता है, समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? बट क्या क्या पॉइंट्स कंसीडर होते हैं ये सब पॉइंट्स आप सिर्फ पढ़ लेना, समझ रहे हैं कि मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ चलो बोलो, issues involve in construction of index numbers कौन से कौन से बोलो? Selection of data, then base period, selection of weights, then use of averages, choice of variables and selection of formula, selection of formula. Okay, कुछ बहुत ही बेसिक इंडेक्स नंबर्स है जिसको बोलते हैं price relative, quantity relative and value relative. तो प्राइस रिलेटिव का फॉर्मूला होता है, लिखो P N divided by P zero and उसको परसेंटेज में बताते हो कि इंटू हंड्रेड किया जाता है। तो पी एन क्या होता है बच्चों, where P N is price in current year, तो एंथ ईयर मतलब करंट ईयर, एंड पी जीरो क्या होगा समझाया होगा आपको फिर, प्राइस इन बेस ईयर। तो बेस ईयर जिसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, price in base year, price in current year, price in base year. तो जिसके साथ आप कंपेयर कर रहे हो वो बेस ईयर, जिसके साथ आप कंपेयर कर रहे हो वो बेस ईयर। तो जब भी अभी जैसे मैं कभी कंपेयर करता हूं तो मेरे कॉलेज लाइफ में क्या प्राइसेस थे उसके साथ मेरा कंपैरिजन होता है कभी भी। जब कोई स्टूडेंट आके मुझे बोलता है कि सर मैं यहाँ पे हॉस्टल में रहता हूँ एंड वहाँ पे पाँच हज़ार रुपये पे करना पड़ता है मुझे महीने के, मेरा दिमाग किसके साथ कंपेयर कर रहा है? मैं सोचता हूँ मैं जब हॉस्टल में था तब दो सौ रुपये था एक महीने का। कितना? एक्चुअल में दो सौ रुपये था, दो हज़ार रुपये साल का था। मैं जब हॉस्टल में था तो हमारा फीस कितना था? ऑनेस्टली बोल रहा, दो हज़ार रुपये साल का था, करेक्ट है। अब ये क्या पाँच हज़ार रुपये ये साल के साठ हज़ार रुपये कर रहा है, तो मेरे नज़र में तो महंगाई पच्चीस तीस गुना बढ़ गई ना। महंगाई बोलो पच्चीस तीस गुना बढ़ गई, आप समझ रहे हो क्या? तो मैं जिसके जो ईयर के साथ कंपेयर कर रहा हूं, maybe that year is some 98, 99 और 2000, अब बाईस तेईस साल हो गए उसके लिए फिर, यस और नो। अभी मैं कुछ दिनों पहले गांव गया था अपने, और वहां से बस से जा रहा था एक्चुअली, एक रेनापुर से लातूर पंद्रह सत्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है। मैंने सोचा चलो कहाँ गाड़ी निकालते क्या, बस से जाते। तो जब मैं था तो तीन रुपये टिकट था। कितना टिकट था? एक्चुअल तीन रुपये टिकट था, आप समझ रहे हो। तो वो कंडक्टर आया और बोला भाई टिकट पैसे। मैं बोला भैया चेंज नहीं है, भैया चेंज नहीं है। मेरे पास पचास रुपये का नोट था और मैं क्या बोल रहा उसको, चेंज नहीं है। वो बोला चेंज नहीं, कितने का नोट है? मैं बोला पचास का है। तो मेरे दिमाग में क्या था, तीन रुपये टिकट अब रहेगा पाँच सात रुपये। वो बोला चालीस रुपये टिकट है। कितना? पैंतीस या चालीस रुपये कुछ तो बोला हो, चालीस रुपये टिकट है। आप समझ रहे हो, चालीस रुपये टिकट मेरे दिमाग में था बहुत ज़्यादा हायर साइड दस रुपये रहेगा, हायर साइड, तो क्योंकि मेरा दिमाग किसके साथ कंपेयर कर रहे हो, जब मैं वहां पे था, जब मैं वहां पे था तब एक्चुअली तीन चार रुपये टिकट था कुछ तो। आप समझ रहे हो, अब टिकट यहां तक आ चुका है दस, मे बी तीन का पाँच हुआ रहेगा, पाँच का सात का सात हुआ रहेगा, सात का आठ हुआ रहेगा, आठ का नौ हुआ रहेगा, सालों साल चलते आ रही है। बट मैं तो अब डायरेक्ट बीस साल बाईस साल के बाद में बस बैठा ना उधर, करेक्ट और नॉट। तो उसकी वजह से ऐसे लग रहा है कि ऑलमोस्ट प्राइस टेन टाइम्स हुआ, प्राइस टेन टाइम्स हुआ। अब वो सिर्फ मैं देख रहा हूं, मैं वो अचानक से बीस साल के बाद देखा, इसलिए मुझे लगा भाई यहाँ पे Pune में भी, मैं जब Pune में आया तो, तो CA FOUNDATION का हमारा फीस साढ़े तीन चार हजार रुपये ही था एक्चुअली, साढ़े तीन चार हजार। आईसीआई का रजिस्ट्रेशन फीस तो कुछ पाँच सौ छह सौ रुपये था, पाँच सौ छह सौ रुपये आईसीआई का रजिस्ट्रेशन फीस था एक्चुअल में। एग्जाम फॉर्म का तो दो सौ तीस रुपये कीमत रहता था। अब हर, हर चीज ऑलमोस्ट पिछले बीस साल में देखोगे तो it has become some fifteen twenty times और not, fifteen twenty times. Are you understanding my friends? तो पंद्रह बीस गुना भी अगर आपका अर्निंग है आज की डेट में बीस साल के पहले का, तो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वही रहेगा। तो अगर कोई दो हज़ार में बोलता था कि मैं हज़ार रुपए महीने के कमाता हूं एंड आज कोई बोल रहा है पंद्रह हज़ार महीने के कमाता हूं, तो एक्चुअली दोनों सेम ही है।
परचेसिंग पावर के टर्म्स में दोनों सेम ही है, बट ये सेम है या नहीं है, that can be understood with the help of index numbers, that can be understood with the help of index numbers. चलो क्वांटिटी रिलेटिव का क्या फॉर्मूला रहेगा बताओ अभी? Q N divided by Q zero, मतलब that quantity consume, quantity purchase, जो भी कुछ रहेगा। तो क्यू एन क्या रहेगा बोलो? Quantity of current year, quantity of current year and Q zero क्या रहेगा? Quantity of, quantity of base year, quantity of base year. समझ रहे हैं बच्चों? एंड चलो वैल्यू रिलेटिव का क्या फॉर्मूला रहेगा बताओ अभी? P N into Q N divided by P zero into Q zero into hundred. तो ये तो what is P N, what is P zero तो लिख के दिया है मैंने ऊपर आपको। तो दोनों का प्रोडक्ट समझ रहे हैं ना, price into quantity, price into quantity मतलब as well as amount spent हुआ ना ये in current year divide by amount spent in the base year, divide by amount spent in the base year. आप समझ रहे हो बच्चों, यस और नो? अभी सिंपल चीज है, कोई भी पेट्रोल के प्राइसेस एग्जांपल लो, right, there is a heavy rise और नॉट? क्या पेट्रोल का 120 रुपए के आसपास रेट है अभी, एक 125 हुआ क्या, 120 22 कुछ है अभी, हो जाएगा 125 भी, क्या दो चार दिन रुक जाओ, है या नहीं? तो 120 रुपए के आसपास पेट्रोल का रेट है। आप समझ रहे हो? मैं जब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में था तो 120 में से सिर्फ एक पहले वाला वन निकाल दो एंड कितना बचता है 20, उसमें भी 3-4 रुपए कम करो, 15 रुपए लीटर पेट्रोल का रेट था। और हम क्या बोलते थे, मैंने बोला था ना आपको शायद एक दिन, हम लोग कॉलेज क्या बोलते थे, बहुत महँगाई बढ़ रही है, मेरी बात मान, एक दिन पेट्रोल तो 50 रुपए पर लीटर हो जाएगा। हम क्या बोलते थे, एक दिन पेट्रोल तो 50 रुपए लीटर हो जाएगा, बाप रे उस दिन कैसे जिएँगे पता नहीं। हम लोग क्या बात करते थे, जब पेट्रोल 50 रुपए पर लीटर हो जाएगा उस दिन कैसे जिएँगे वो पता नहीं। वो तो मेरा जनरेशन आपका जनरेशन एक गैप है ना, इसकी वजह से। मेरे माँ बाप को तो 15 रुपये भी ट-, ये लगता रहेगा, है कि नहीं? वो क्या सोचते, अरे यार 3 रुपये लीटर पर, पर लीटर पेट्रोल था यार, है या नहीं है? आप समझ रहे हो क्या? मैं एक दिन मेरे पापा के साथ मल्टीप्लेक्स में कोई मूवी देखने गया, तो उनको मैंने टिकट रेट बताया, तो वो बोले कि मैंने फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेके टेंथ स्टैंडर्ड तक हर मूवी देखा है, सबका टिकट रेट का टोटल किया तो भी इतना नहीं होगा। और क्या बोला, फर्स्ट स्टैंडर्ड से लेके टेंथ स्टैंडर्ड तक हर मूवी देखा है एंड सबका टिकट का टोटल किया तो इतना नहीं होगा जितना एक एक टिकट का प्राइस पैसा है आज एक। मैं बोला ऐसा कितना टिकट था, वो बोल रहे 1.5 रुपए 80 पैसे। क्या बोल रहे हैं, 1.5 रुपए 80 पैसे ये टिकट का रेट था। अब सो-, सोचो अभी 500 रुपए का एक टिकट, आप समझ रहे हो या नहीं? तो सीधी सी बात है, एक एक मतलब 500 पिक्चर, समझ रहा है क्या? तो वो भी 500 पिक्चर कब देखेगा इंसान?
समझ रहे हैं नहीं? तो टेरिबली महँगाई बढ़ रही है। Are you understanding this? No doubt तुम्हारा अर्निंग भी अगर उसी प्रोपोर्शन में बढ़ा तो आपको फील नहीं होगा, otherwise it will pinch you. Yes और नो? ओके, चलो price relative, quantity relative, value relative समझा क्या आपको ये? इसी पे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आप क्वेश्चन दिख रहा है क्या आपको? 7 पॉइंट। बेस ईयर कौन सा है यहाँ पे? बेस ईयर कौन सा है? 2016। देखो ऊपर लिखा हुआ है ईयर किधर, बेस ईयर 2016 लिखा है कि नहीं दिख रहा है क्या? ओके, एक काम करो, सबसे पहले तो प्राइस एंड क्वांटिटी का प्रोडक्ट करके लो। 50 इंटू 8 कितना आता है? 400। करो फटाफट। 103 into 13, 1339। Next 68 into 16, 1088, 98 into 21, 2058, triple one into 28, 3108, 125 into 35, 4375। सही है क्या बच्चों? 4375। सब लोग प्लीज ध्यान दो अब यहाँ पे प्लीज। अब जो 2016 बेस ईयर है ना, तो बेस ईयर का कोई भी इंडेक्स नंबर 100 ही रहता है। क्या रहता है? तो बेस ईयर का इंडेक्स नंबर 100। सब लोग प्लीज ध्यान दो बच्चों अब यहाँ पे प्लीज। अब 2017 के लिए tell me what is the price in current year. 2017 price in current year 103, ले लो कैलसी पे 103 divide by price in base year कितना है? 50 divide by price in base year P zero into 100, बोलो कितना रहा? 206। यहां तक कितने लोगों को समझा? 206 बाद में लिख सकते हो बच्चों। 206 समझा के बताओ कौन सा फॉर्मूला यूज किया मैंने? P N divided by P zero into 100। करो फिर नेक्स्ट 68 divide by 50 into 100, is it 136? Next 190, 196 है क्या? Next 222 and next is 250। कैसे फाइंड किया 250 बताओ कैलकुलेशन। 125 डिवाइडेड बाय 50 इंटू 100, तो price in current year divided by price in base year into 100। ये फॉर्मूला हमने यूज किया बच्चों। अब बताओ क्वांटिटी रिलेटिव्स हम फाइंड कर सकते हैं क्या? बोलो price in current year, sorry quantity in current year कितना था पहले? पहले तो शुरुआत में 8 था ना बेस, 13 divide by 8 into 100, answer 162.50, सही है क्या? 16 divide by 8 into 100, 200, 21 divide by 8 into 100, is it 262.50? 28 divide by 8 into 100, 350, 35 divided by 8 into 100, 437.50। These are quantity relatives. And बताओ वैल्यू रिलेटिव्स कैसे मिलेगा? वो जो पहला 400 है वो पी जीरो क्यू जीरो है ना, तो tell me is it 1339, 1339 divided by 400 into 100, answer 334.75। Next is it 272। Calculation कैसे आया 272 बोले? 1088 डिवाइड बाय 400 इंटू 100। कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहे हैं भाई? P N Q N divide by P zero Q zero into hundred. चलो नेक्स्ट 2058 डिवाइड बाय 400 into 100, five one five one four point five zero. Next triple seven seven seven. Next one zero nine three point one zero nine three point seven five. Yes और नो? तो ये हुआ सिंपल। हाँ बोलो बोलो क्या था ये? Price relatives, quantity relatives and value relative. अच्छा सुनो ध्यान से बच्चों, अब यहाँ पे ये जो price relative, quantity relative, value relative ये जो था ना बच्चों, ये एक ही कमोडिटी के लिए फाइंड हुआ था ना, बट रियल लाइफ में हम कोई एक ही कमोडिटी बाय करते क्या एट ए टाइम? नहीं, hundreds of commodities a household buys. अच्छा महँगाई बढ़ रही है, हम लोग एक चीज के बेस पे बोलते हैं क्या? वैसे देखा जाए तो तुम्हारे घर पे 100 चीजें आप परचेस करते हो तो कुछ, कुछ उसमें से 5-10 चीजें एक्चुअल सस्ती भी हुई रहेगी। नहीं समझा आपको? 5-10 चीजें सस्ती भी हुई रहेगी ना भाई, बट महँगाई बढ़ रही है कैसे बोल रहे हो आप? ओवरऑल आपके फैमिली को same standard of living maintain करने के लिए ज्यादा पैसा स्पेंड करना पड़ रहा है कि नहीं? तो जब when there are two और more commodities, when there are two और मोर कमोडिटीज, तो हमें प्राइस इंडेक्स नंबर हर एक के लिए सेपरेटली तो फाइंड करने के लिए टाइम नहीं है। पेट्रोल का प्राइस इंडेक्स, शुगर का प्राइस इंडेक्स, राइस का प्राइस इंडेक्स, सबके लिए मैं फाइंड नहीं कर सक-, कर सकते, अ, कर सकता ना। इसके लिए मैं क्या करूँगा, सुनो ध्यान से, मुझे पता प्राइस रिलेटिव का क्या फॉर्मूला था, P N divided by P zero into hundred. तो अब लिया जाएगा summation of P N divided by summation of P zero, मतलब सारे चीजें जो जो आप बाय करते हो सबके प्राइस का total in the current year divide by सबके प्राइसेस का total in the base year into hundred. इस इंडेक्स नंबर का क्या नाम है? Simple aggregative price index number. Simple aggregative price index number. Regular batch में तो बहुत डेप्थ में, रिवीजन में भी समझ में आ सकता है आपको। रेगुलर में आप देखोगे तो उसमें व्हाट इज इंडेक्स नंबर पहले आधा घंटा बताया रहेगा, समझ रहा है क्या? हाँ, चलो summation of P N divide by summation of P zero into hundred, ये किसका फॉर्मूला था? Simple aggregative price index number. अब बताओ simple aggregative quantity index number का क्या फॉर्मूला रहेगा? Summation of Q N divided by summation of Q zero into hundred. Simple aggregative value index number, summation of P N Q N divided by summation of P zero Q zero into hundred. Is simple aggregative price index number, simple aggregative quantity index number and simple aggregative value index number. ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों?
ध्यान दे रहे हो क्या? ओके, तो इसके बाद का पार्ट हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, बट बिफोर दैट मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वो इंडेक्स नंबर का सीरीज एक बार देख लेना। चलेगा? चलेगा क्या? तो कब होगा मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे अपडेट करूंगा। चलेगा क्या बच्चों? तो can we stop here for the day? तो नेक्स्ट दो मिनट है बेटा, सॉरी, नेक्स्ट लेक्चर थोड़ा मतलब एक पाँच मिनट और बात करना था, चल सकता है ना बेटा? थैंक यू। तो नेक्स्ट जो भी अपना लेक्चर होगा that is going to be the last lecture in this series of comprehensive revision. तो shall we stop here? Yes.